नमस्कार, आज हम निराज सी चौधरी के निवंध इसको हिंदी में पढ़ेंगे, चलिए प्रारम करते हैं और मैं बताऊँगा दमेन, आदमी के बारे में यानि मुझे बताऊँगा कि मौसम कैसा है और मैं बताऊँगा आपको कि आदमी कैसा है अर्थात निराज सी चौधरी के कहने का दादपर है कि मौसम ये सुनिश्चित करता है कि व्यक्ति कैसा होगा अर्थात मौसम का प्रभाव व्यक्ति के व्यक्तितों पर पढ़ता है टॉमस हार्डी रोट, टॉमस हार्डी ने लिखा था टोमस हार्डी से आप परचत ही होंगे Victorian period का एक बहुत बड़ा novelist हुआ है तो उसने कुछ कविताएं भी लिखी है और ये पंक्ती टोमस हार्डी से ली गई है This is the weather ये वही मौसम है The kukku likes जो कोयल को पसंद है And so do I और यही मुझे भी पसंद है मैं भी कहूंगा So do I कि मुझे भी पसंद है मैं भी ये कहना चाहूंगा कि ये मौसम मुझे भी पसंद है I was in England मैं इंग्लेंड में था In April And therefore और इसलिए The BBC gave to my first talk BBC ने मेरा जो पहला talk मतलब पढ़ चर्चा BBC gave BBC ने दिया To my first talk मेरी पहली पढ़ चर्चा को Which was about The English scene Which जो के यानि जो talk थी जो पढ़ चर्चा थी वो थी Which was जो के थी About बारे में किसके बारे में? The English scene अंग्रेजी द्रिश्य के बारे में The title और उसका title क्या था? Now that April is here अब जब के April यहां है तो BBC ने उसकी पहली पढ़ चर्चा को I did not मैं तब मैंने नहीं However, किन्तु Find पाया किन्तु मैंने नहीं पाया The season मौसम को Quite बिलकुल As जैसा के Browning had described it Browning ने इसका वर्णन किया है Although I stayed on till the beginning of May Although यद्यपी I stayed मैं रुका ठहरा Until the beginning of May कब तक रुका Till means तक The beginning प्रारम Of May मई के मई के शुरुआत तक मैं रुका That year उस साल Spring was late Spring बसंत Was late Late हो गया देर से आया The leaves Less forward पत्तियां कम आगे आई मतलब पत्तियां कम भी पत्तियां कम that जब बसंत का मौसम कि आई ह। नई भी पत्तियां निकलती है तो वही कहने का दात्तता है जब बसंत भाल्व्याक इक अए, आट बउट से निकलotte तो आटें। भी कम आगे आईंध धे अ Best date सद्वियें के मौसम नहीं चह चाहती है अब क्योंकि बसंत देर से आया तो चिडियां भी लैस बिजी थी यानि ज्यादा व्यस्थ नहीं थी कम व्यस्थ थी Nevertheless, किन्तु I liked it, मुझे पसंद आया ये It means ये कौन मौसम, immensely, बहुत ज्यादा किन्तु मुझे ये मौसम बहुत पसंद आया This would seem, this यह would seem प्रतीत होगा Unnatural, अस्वाभाविक, अप्राक्रतिक, to Englishmen, अंग्रेजों को And to my countrymen, और मेरे देशवासियों को Both of whom, जिनमें से दोनों ही, कौन दोनों ही? अंग्रेज और मेरे देशवासी Are in their different ways, are होते हैं In their different ways, अपने अलग अलग तरीके से Confirmed, confirmed means, पक्के Grumblers, शिकायत करता Grumble means, शिकायत करना और Grumblers, शिकायत करता पक्के शिकायत करता होते हैं, दोनों ही About, बारे में, किसके बारे में? The English weather, अंग्रेजी मौसम के बारे में यानि, England के मौसम के बारे में Indian parents, भारतिय माता-पिता Who sent, जो भेजते हैं, their children, अपने बच्चों को To England, England को Are as worried, अर होते हैं As worried, उतने ही चिन्तित About it, इसके बारे में, किसके बारे में? मौसम के बारे में As, जितना के English parents, अंग्रेज माता-पिता Who had sons, जिनके बेटे थे, या हुआ करते थे, रहते थे In India, भारत में Used to be, वो हुआ करते थे यानि, वो अंग्रेज माता-पिता चिन्तित हुआ करते थे जिनके बेटे भारत में होते थे और वो अंग्रेज माता-पिता किस बारे में चिन्तित हुआ करते थे? About बारे में Are snakes and tigers हमारे सांपों के बारे में 오inum के बारे में क्योंकि भारत में सांप बहतायत में पाए जाते हैं और चीते बहतायत में पाए जाते हैं So इसी लिए When, जब In my first letter मेरे पहरे पत्र में to my family जो मैंने अपने परिवार को लिखा from England England से which was जो कि था क्या था मेरा पत्र था seven pages long, seven pages long and described और उसमें वर्णन था the journey, यात्रा का and the arrival और मेरे आगमन का in detail विस्तार पूर्वक, seven page का letter था तो उसमें detail में विस्तार से उसने बताया था कि उसकी यात्रा कैसी थी, उसका आगमन कैसा था उसने England आने पर कैसा मैसूस के तो ये सारी चीज़ें उसने describe की थी there was no mention उसमें कोई भी जिक्र नहीं था जिक्र नहीं था, even of the weather यानि जिक्र even means भी यानि उस साथ पेज के पत्र में जिक्र भी नहीं था of the weather, मौसम का one of my sons wrote तो उस पत्र को पढ़ने के बाद one of my sons, मेरे बेटों में से एक ने wrote लिखा we were expecting हम उमीद कर रहे थे something, something किसी चीज की, किसी बात की about the weather मौसम के बारे में यानि कि हम पत्र में ये उमीद कर रहे थे कि आप मौसम के बारे में कुछ लिखेंगे I hope, मुझे उमीद है you will let us know आप हमें जानने देंगे आप हमें बताएंगे weather कि क्या it is too cold ये बहुत ज्यादा ठेंडा है यानि वहाँ मौसम इंगलेंड में बहुत ज्यादा ठेंडा है or not या फिर नहीं है but लेकिन I hardly hardly means मुश्किल से ही मैं मुश्किल से ही gave any thought कोई विचार किया मैंने मुश्किल से ही कोई विचार किया to it इसके बारे में यानि मैंने मौसम के बारे में मुश्किल से ही कभी कोई विचार किया taking it for granted take for granted का मतलब होता है यूँ ही माल लेना यानि हम कहीं जा रहे हैं तो मौसम में थोड़ा बहुत परवर्तन तो होगा ही हमारे हम अपने देश से बाहर जाएंगे यानि आप देश में भी मत जाएए अपने ही देश में देखिए कि जब हम UP से ऊपर नॉर्थ की तरफ जाते हैं तो कितना ठंडा होता जाता है South की तरफ जाते हैं ठोड़ा गरम हो जाता है तो जब हम कहीं जा रहे होते हैं तो ऐसे ही मान के चलते हैं कि मौसम थोड़ा बदला हुआ होगा तो इसलिए लेखग ने इस बात पर कोई विचार नहीं किया इसको मान कर चलावो इन फैक्ट वास्तम में मैंने महसूस ही नहीं किया दा कोल्ड सर्दी at all बिलकुल भी वास्तम में मैंने तो सर्दी को बिलकुल महसूस ही नहीं किया on the third day तीसरे दिन after my arrival मेरे आगमन के I was waiting मैं इंतजार कर रहा था for the bus bus का at a stop एक bus stop पर opposite means जो कि सामने था bus stop hide park hide park है यह बहुत फेमस है पार्क लेंडन में at about nine in the morning at about nine यानि नौ बजे के लगभग in the morning सुबह है a cutting wind cutting wind कटीली हवा यानि ठंडी हवा was blowing चल रही थी बह रही थी and or I had not taken मैंने नहीं लिया था my overcoat अपना overcoat मैंने अपना overcoat नहीं लिया था और बड़ी कटीली हवा चल रही थी an English lady एक अंग्रेज महिला who was there जो कि वहां थी with her little daughter अपनी छोटी सी पुत्री के साथ looked at me उसने मुझे दी तरफ देखा and cried out और चिल्लाई shivering कांपते हुए oh how bitterly cold it is oh aray how bitterly कितना कडाके की cold सर्दी it is है कितनी कडाके की सर्दी है perhaps शायद the topic being the weather जो topic था जो शिर्षक था बातचीत का विशय था being the weather वो मौसम था she did not mind इसलिए उसने वो नहीं हिचकिचाई या उसने mind नहीं किया यानि वो जिजगी नहीं addressing संबोधित करने में a stranger एक अजनबी को and foreigner और एक विदेशी को क्योंकि लेखक उसके लिए अजनबी था और विदेशी भी था तो इसलिए मौसम की बात करने में वो नहीं जिजगी किसी और टॉपिक पर बात करना तो मुश्किल होता है किसी अजनबी से या विदेशी वेक्ती से लेकिन मौसम की बात थी तो वो एकदम बोल पड़ी कितनी कड़ागे की सरदी है is it क्या है I asked quietly मैंने चांती से पूछा क्या वास्तम में है you don't feel it तुम्हें नहीं लग रही she asked in her turn उसने अपने बदले में उसने पूछा लेकिक ने पूछा क्या है तो उसने पूछा क्या तुम्हें नहीं लग रही she asked in her turn and then she added लेकिन और तब उसने आगे कहा she added उसने आगे कहा but लेकिन you have brought तुम लाए हो so much इतनी ज्यादा sunshine धूप with you अपने साथ यानि उस महिला ने कहा कि भई सर्दी तो इसको लग नहीं रही और सर्दी क्यों नहीं लग रही तो उसने मजाग में कहा तुम्हें लगता है इसलिए नहीं लग रही क्योंकि तुम अपने साथ इतनी सारी धूप जो लेकर आए हो उसने देखा कि ये इंडियन है और इंडिया में तो आप जानते हैं अच्छी खासी धूप पड़ती है तो उसने मजाग में कहा कि आप तो इंडिया से अपने साथ इतनी सारी धूप जो लेकर आए हैं इसलिए आपको सर्दी नहीं लग रही that may have been the reason that यही may have been हो सकता था the reason कारण behind पीछे my insensitiveness मेरी असमविदन शिलता के मेरी असमविदन शिलता के पीछे यही कारण हो सकता था भई मैं तो इंडिया से गया था और अपने साथ धेर सारी धूप लेकर गया था for क्योंकि it was not ब्रेवेडो ये कोई ब्रेवेडो तो था नहीं ब्रेवेडो मत्ब ये कोई साहस तो था नहीं ये कोई वहवाई तो थी नहीं ठंड हो रही है और ठंड में मरना कोई वहवाई की बात थी नहीं but लेकिन माय मेरा non-killance non-killance होता है उदासीनता did not outlast outlast का मतलब होता है चलना आगे तक चलना दूर तक चलना तो मेरी जो उदासीनता थी वह नहीं चली the day दिन तक यानि उसने दिन को वह सरपास नहीं कर पाई पूरे दिन नहीं चल पाई मेरी ये non-killance मतलब उदासीनता मेरी ये उदासीनता पूरे दिन नहीं चल पाई by the afternoon दोपहर बाद तक I was मैं था nearly लगभग frozen जम गया and or thought सोचा I should have to buy मुझे खरीदनी चाहिए या मुझे खरीदनी पड़ेगी a bottle एक बोतल of cognac cognac की अब ये cognac क्या है France की brandy है French brandy है तो वो उसकी एक बोतल खरीदनी पड़ेगी of which जिसके के यानि उस French brandy के I had seen मैंने देखे थे some कुछ attractive आकरशक brands in the windows in the windows window वैसे खिड़गी होती है लेकिन आपने देखा हुआ कि दुकानों में आगे जो कांच की कांच का दरवाजा होता है उसके पीछे रैक में सजा देते हैं दुकांदार सामान को तो उसको window बोलते है window shopping भी कहलाता है कि जब आपको आप सिर्फ देखते हैं और खरीदते नहीं है सामान को वहाँ पर देखते हैं कि क्या-क्या सामान सजा हुआ तो उसको window shopping कहते हैं तो मैंने windows में यानि दुकानों में सजे हुए कुछ आकरशक ब्रांड देखे थे उस ब्रांडी के कोगनेक के in my panic I actually bought a bottle of cord liver oil और in my panic panic होती है घबराहट confusion तो अपनी घबराहट में I actually actually वास्तमें मैंने वास्तमें bought खरीद दिया a bottle एक बोतल of cord liver oil ये मचली का तेल होता है मचली के लिवर का तेल होता है तो मैंने अपनी घबराहट में मचली के तेल की एक बोटल खरीद ली which जो कि of course वास्तमें I never took मैंने कभी नहीं ली यानि मैंने उसको कभी प्रयोग ही नहीं किया in the end अन्त में I recuperated on coffee तो I recuperated on coffee मैं ठीक हो गया coffee पीकर ठीक हो गया अन्त में थंड जो लग रही थी वो coffee पीकर शांत हो गई या मैं coffee पर आकर रुका I recuperated on coffee and by the time और जिस समय तक I went out again मैं फिर से बाहर गया in the evening शां को I had got back मैं got back मैं पुने प्राप्ट कर चुका था my aplomb my aplomb मतलब अपना आत्म विश्वास थंड लगी थी तो उसका धीला पड़ गया था शरीर धीला पड़ गया था उसका आत्म विश्वास धीला पड़ गया था लेकिन अल्दो यद्यपी at the time उस समय I did not know मुझे नहीं मालूम था that कि I was going to dine मैं रात का भोजन करने जा रहा था on board board सुवर का मास होता है तो मैं रात के भोजन में खाने जा रहा था सुवर का मास peacock मोर का भी मास खाते मोर का मास and syllabab syllabab क्या है एक तरीके का एक पेयपदार्थ होता है उसमें मीठी क्रीम होती है दूद होता है और साथ में उसमें लिकर भी मिलाए जाता है मदरा भी मिलाई जाती है या फिर आप कह सकते हैं spiced hot milk होता है जिसमें मसाला पड़ा होता है गरम दूद में मसाला और थोड़ी उसमें रम मिला देते हैं शराब मिला देते हैं तो वो slabab कहलाता है and drink mead मीड शहद की बनी हुई मदरा होती है शराब होती है और मैं शहद की मदरा पीने वाला था and flagons of mold claret flagons होती है सुराही जिसमें की मदरा रखी जाती है और मुझे सुराही भरके क्या मिलना वाला था of mold claret ये claret एक लाल फूल होता है जिसको के mold क्या मतलब है कुचलना, crush करना तो उन फूलों को crush करके मदरा बनाई जाती है तो कहने का ताथ पर यह है लेखे कम flagons of mold claret यानि मुझे सुराही भरके उन लाल claret फूलों की मदरा भी मिलने वाली थी शाम के भूजन में, डिनर में यानि अंग्रेजी मौसम के साथ ये मेरा अकेला एक मात्र और छोटा जगडा था afterwards बाद में even continual rain even भी continual जो रुक रुक कर लगातार होती है कोई काम लगातार होता है तो उसको continuous बोलते है और continual का मतलब रुक रुक कर लगाता तो जो लगातार होने वाली बारिश थी वो भी such as I had जैसी कि मुझे जेलनी पड़ी वन डे एक दिन going about जाते वक्त in Wiltshire ये एक जगह है Wiltshire में वो भी मुझे डिप्रेस नहीं कर पाई मुझे उदास नहीं कर पाई मुझे परिशान नहीं कर पाई एनदर टाइम एक और समय I was caught में घिर गया in a spell of really equally यहां कुछ होना चाहिए bad weather होना चाहिए या तो equally और bad के बीच में कोई एक शब्द होना चाहिए equally bad weather एनदर टाइम एक और समय I was caught में घिर गया in a spell means spell वैसे तो मंत्र होता है लेकिन यहां पर जाल में या बुरे मौसम में of really वास्तवे equally इतना ही bad weather बुरे मौसम के इतने ही बुरे मौसम के जाल में में एक दिन फस गया that was यह हुआ at winchester winchester में जब मैं था तब है यह हुआ it is spoiled इसने खराब कर दिया spoil means खराब कर देना my sightseeing sightseeing यानि कोई चीज़ें आप देखने जाते हैं जैसे आप ताज महल देखने जाते हैं या कोई और historical building देखने जाते हैं तो वो sightseeing कहलाता है यानि कि भ्रमण it is spoiled my sightseeing इसने मेरे भ्रमण को खराब कर दिया and also made me और मुझे कर दिया anxious चिन्तित about being able कि क्या मैं समर्थ होंगा to catch the return train to catch पकड़ने में the return train वापसी की train यानि मुझे क्योंकि बारिश हो रही थी तो मुझे चिन्ता हुई कि क्या मैं वापसी की train पकड़ पाऊंगा but I thought लेकिन मैंने सोचा I was compensated compensate मतब शती पूर्ती हो जाना कोई आपका नुकसान हुआ तो उसके लिए भरपाई हो जाना वो compensation होता है तो मेरी शती पूर्ती हो गई but I thought लेकिन मुझे लगा मैंने सोचा I was compensated मेरी शती पूर्ती हो गई when I looked out जब मैंने बाहर देखा and again looked in और फिर से अंदर देखा sitting बैठे हुए near पास में one of the great doors एक महान दरवाजे के पास off the west front पश्चिमी छोर की तरफ off the cathedral cathedral के यानि जहां पर है इस वक्त लेकिक वहां पर cathedral है और उस cathedral के पश्चिमी दरवाजे के पास लेकिक बैठा हुआ है तो एक बार वो अंदर देखता है एक बार वो बाहर देखता है और उसके बाद उसे लगता है कि उसका compensation हो गया है उसकी शतिपूर्टी हो गई है and or waiting for the storm to cease waiting इंतजार करते हुए for the storm तूफान के to cease means रुकना तूफान के रुकने का इंतजार करते हुए all of it ये सब कुछ यानि जो मौसम था जो जगह थी वो सब कुछ was था so very English इतना ज्यादा विलायती इतना ज्यादा अंग्रेजियत से भरा हुआ जो मौसम था वो भी अंग्रेजी था जो जगह थी वो भी अंग्रेजी थी तो सब कुछ इतना विलायती था, इतना अंग्रेजियत से भरा हुआ था There was driving rain Driving rain बहुत तेज वारिश, मूसलाधार वारिश हो रही थी Almost लगभग, like sleet, जैसे के ओले गिर रहे हो sleet means ओले के साथ जब वारिश होती है तो उसको sleet बोलते है And whistling wind और हवा जो चल रही थी ऐसा लग रहा था Whistle, सीटी बजा रही हो, whistling wind सीटी बजाती हुई हवा The trees, पेड, were swaying, जूम रहे थे Violently, हिंसत तरीके से, बहुत जोर से जूम रहे थे Within अंदर, यानि cathedral के अंदर A service was going on Service, जो जिसे हम लोग पूजा अर्चना करते है तो वो लोग उसको service बोलते है Christian लोग जो अपनी पूजा अर्चना करते है उसको service बोलते है तो cathedral में एक service चल रही थी Was going on means चल रही थी Service, पूजा अर्चना आप कह सकते है एक अर्चना चल रही थी for the boys लड़कों के लिए of the school यानि school के शात्रों के लिए एक पूजा अर्चना चल रही थी after the main service main मुख्य यानि मुख्य पूजा के बाद in which जिसमें के I had joined मैं भी शामिल हुआ था यानि जो मुख्य पूजा थी उसमें मैं भी शामिल हुआ था was over वहाँ पर पूजा हुई England was England था in a grave mood grave गंभीर mood भावावस्था यानि England था एक गंभीर भावावस्था में for me मेरे लिए that morning उस सुबह उस सुबह को England मेरे लिए एक गंभीर भावावस्था में था and what a place और क्या जगह थी लेखा को बहुत अच्छा लग रहा है जहां पर वो है तो वो कह रहा है and what a place और ये क्या जगह थी क्या शांदार जगह थी it was ये थी to watch देखने के लिए that grave face उस गंभीर चहरे को और ये चहरा किसका है England का तो England के उस गंभीर चहरे को देखने के लिए क्या जगह थी जहां पर मैं बैठा हुआ था दे ग्रांड नेव ग्रांड शांदार नेव क्या होता है चर्च का बीच वाला हिस्सा जो के काफी उंचा होता है अपने मंदिर का होता है जो इससा बीच वाला वो भी काफी उंचा होता है गुंबद टाइप का होता है मस्जिद का अपनी का होता है तो वो भी काफी उचा गुम्बद होता है तो ऐसे ही चर्च का जो बीच वाला हिस्सा है वो नेव कहलाता है तो दग्रेयांट नेव शांदार उचा उठा हुआ हिस्सा चर्च का सोरिंग अप उपर को उठता हुआ इवन हायर और भी ज्यादा उचा यह होता है एक धूप वाले दिन यानि एक धूप वाले दिन वो जितना उचा दिखाई देता है उससे भी ज्यादा उचा आज दिखाई दे रहा था दा स्टेंड ग्लास यानि जो रंगीन काच होता है काच पर डिजाइन्स बनी होती है तो वो stained glass कहलाता है तो रंगीन काँच shining, चमकता हुआ, dimly धीमे-धीमे the boys choir जो लड़के हैं, जो छात रहें अंदर उनका choir होता है समूहगान and the chanted words chanted मंत्र मुग्ध करने वाले शब्द, जो शब्द हैं जो गीत के शब्द हैं, जो वहाँ पर गाया जा रहा है, उसके शब्द मंत्र मुग्ध करने वाले हैं, इधर बारिश हो रही है, हवा चल रही है, और क्या मौसम है, लेखक मंत्र मुग्ध हो गया है, लेखक उसको देखक, मौसम को देखक और मोहित हो गया है, cathedra में बैठा हुआ है, एक तो cathedra इतना शांदार बना हुआ है, उपर से मौसम इतना शांदार है, बारिश हो रही है, तो लेखा के एकदम मोहित हो गया है. I do not deny, मैं इनकार नहीं करता, however, किन्तो, that, के, the English weather, अंग्रेजी मौसम, can be, हो सकता है, very provoking, बहुत प्रवोक का मतलब होता है, गुसा दिलाना, उकसाने वाला, बहुत उकसाने वाला हो सकता है, Especially, विशेश रूप से, if one is intent on going about one's business, especially विशेश रूप से, if, यदि, one is intent, व्यक्ती का इरादा हो, किस चीज़ का, going about one's business, अपना business करने का, यानि, अपने काम पर जाने का इरादा हो, The distrust, distrust of विश्वास, of the weather, मौसम का, मौसम की प्रती, has been instilled, वो स्थापित किया गया है, into the English breast, अंग्रेजों के, हिर्दे में, for all time, हमेशा के लिए, Whenever, जब कभी भी, I spoke about my sightseeing, मैंने, I spoke, मैं बात करता था, मैं बोलता था, about, बारे में, my sightseeing, अपने ब्रहमड के, कि मुझे ब्रहमड पर जाना है, घूमने जाना है, जब कभी भी मैं बोलता था, I was asked, तो मुझे पूछा जाता था, in anxious tones, anxious, चिन्ता से भरी हुई, tones आवाजों में, Was the weather good? क्या मौसम सही था? I found, मैंने पाया, this distrust, इस अविश्वास को, embedded in a characteristic turn of speech, embedded का मतलब जडा हुआ होता है, in a characteristic, means vicious, turn of speech, आवाज का mode, यानि जब भी मौसम के बारे में आवाज करते थे वेक्ती, तो उनका, उनके आवाज की tone बदल जाती थी, उनकी आवाज अलग तरीके की हो जाती थी, तो I found this distrust, मैंने इस अविश्वास को पाया, embedded, यानि मिला हुआ, in a characteristic, एक विशेश, turn of speech, लहजे से, एक विशेश लहजे के साथ मिला हुआ, When in the long gallery of headfield house, I was looking at the head, gloves and stockings of Queen Elizabeth first, when, जब in the long gallery, लंबी gallery में, of headfield house, headfield house की, यह headfield house क्या है, एक country house, country means देहात का, देहात में बना हुआ, एक घर है बड़ा सा, और वहाँ पर एक बड़ा पार्क है, और बहुत बड़ा पार्क है, जिसको the great park बोलते हैं, और उसके बीच में यह घर बना हुआ है, जिसको headfield house बोलते हैं, और यह कहाँ पर है, एक कस्बा मालेजे town है, headfield राम का, Hertfordshire, इंग्लेंड में जगह है, Hertfordshire, उसमें एक कस्बा है, headfield, और वहाँ पर एक पार्क है, the great park, और उस पार्क के बीच में, एक बड़ा सा घर बना हुआ है, जिसको बोलते हैं, headfield house, तो when in the long gallery, जब लंबी gallery में, of headfield house, headfield house की, I was looking, मैं देख रहा था, at the head, top को, gloves, दस्तानों को, and stockings, और मोजों को, of queen Elizabeth first, queen Elizabeth first के, though she had left behind, जो कि वो छोड़ गई थी, पीछे, in a hurry, जल्दी में, to become queen, रानी बनने की, रानी बनने की जल्दी में वो पीछे छोड़ गई थी, I suddenly asked, मैंने अचानक पूछा, under the impression, अमलब एक, impression में, एक भावावेश में आकर, मैंने पूछा, that she also had an umbrella with her, कि उसके पास umbrella भी तो होगा, चाता भी तो होगा, क्योंकि भई, इंग्लेंड में तो, जब देखिये, पल-पल पर वारिश होती रहती है, तो, जब यहाँ पर, उसका hat है, Queen Elizabeth I का hat है, gloves है, stockings है, तो भई, चाता भी तो होगा यहाँ पर, तो यह मैंने पूछा, I suddenly asked, मैंने अचानक पूछा, under the impression, इसी भावावेश में, that she also had an umbrella with her, कि उसके पास चाता भी होगा, But, where is the umbrella? लेकिन यह वो चाता कहां है? The elderly lady who was taking us round replied, तो, जो elderly lady थी, जो वयस्क महिला थी, who was taking us round, जो हमारा, हमें को lead कर रही थी, जो हमारा ने रेत्रुत कर रही थी, हमें ले जा रही थी, या हमें दिखा रही थी, replied, उसने उत्तर दिया, She trusted to her luck, उसको अपने भाग्य पर भरोसा था, She trusted, उसको भरोसा था, to her luck, अपने भाग्य पर, यानि वो चाता लेकर नहीं चलती थी, उनको अपने भाग्य पर भरोसा था, कि जब वो बाहर निकलेंगी, तो बारिश नहीं आएगी, However, किन्तो, She puckered her brows, पकर्ड का मतलब, जब आप अपना माथा सिकोड़ते हैं, या फिर थोड़ा गुसे में होते हैं, या थोड़ा टेंशन में होते हैं, तो आपने देखा होगा, कि आपकी जो भाग्य हैं, वो सिकोड़ के मिल जाती हैं आपस में, तो She puckered her brows, उसने अपनी भाग्य सिकोड़ी, and said, और बोली, more to herself, जैसे वो बोली लग रहा था, कि वो अपने आपसे ज्यादा बोल रही है, than to me, अप एक शाकृत मेरे, मेरे बजाए वो खुद से ही बोली, but when was the umbrella, लेकिन umbrella कब थे, Queen Elizabeth के टाइम में umbrella थे क्या, but when was the umbrella, of course in the 18th century, of course वास्ता में in the 18th century, अठारे मी शताब्दी में, यानि umbrella, 18 मी शताब्दी में थे, I hasn't मैंने जल्दी से कहा, to reply, उत्तर देने के लिए, The fact, ये तथ्य, that, के, the word, शब्द, लक, भाग्य, is used, प्रियोग किया गया, in connection with, संबंध में, the weather, मौसम के, मौसम के संबंध में, भाग्य शब्द प्रियोग किया गया, as with gambling, जैसा कि gambling में, यानि जुआ खेलते वक्त, भाग्य प्रवल होता है, यानि यदि भाग्य अच्छा होता है, तो आप जुए में जीतते हैं, gambling means जुआ, तो जैसे जुए में भाग्य शब्द का प्रियोग किया जाता है, वैसे ही भाग्य शब्द का प्रियोग मौसम के बारे में किया गया, appears to me, ये मुझे प्रतीत होता है, to be significant, कि ये महतोपोन है, यानि मौसम महतोपोन है, ये फिर भी, it was, ये था, this, यही, capriciousness, बलब सनक, यही सनक थी, मौसम की, that, जो के, I enjoyed, मैंने आनंद लिया, most, सबसे ज्यादा, मौसम की, इसी सनक का, मैंने सबसे ज्यादा आनंद लिया, Englishmen, अंग्रेज, लोग, who complain, जो शिकायत करते हैं, about, बारे में, the unpredictability, ये predict मतलब भविश्यवानी करना, predictable वो होता है, जिसके बारे में भविश्यवानी की जा सकती है, तो वो adjective होता है, और predictability, noun है, और unpredictability, जिसके बारे में भविश्यवानी न की जा सकती, यानि कि अनिश्चित्ता, unpredictability, अनिश्चित्ता of their weather, उनके मौसम की, यानि जो अंग्रेज लोग अपने मौसम की अनिश्चित्ता के बारे में शिकायत करते हैं, can have no conception, उनको conception means विचार, आभास, तो उनको इस बात का कोई विचार भी नहीं हो सकता, उनको कोई आभास भी नहीं हो सकता, कि how, कितना, excruciating, excruciating मतलब पीड़ा दायक, कितना पीड़ा दायक, it's इसका, यानि कि मौसम का, predictability, यानि निश्चित्ता, can be, हो सकती है, यानि अंग्रेजों को ये मालुम ही नहीं है, वो हमेशा आपने मौसम की शिकायत करते रहते हैं, कि उनका मौसम बड़ा unpredictable है, लेकिन मौसम की predictability, मौसम की निश्चित्ता, कितनी पीड़ा दायक हो सकती है, ये तो वो जानते ही नहीं, living in Delhi, दिल्ली में रहते हुए, for two months, दो महीने के लिए, and more, और ज्यादा के लिए, I cannot escape, मैं नहीं बच सकता, the certainty, इस निश्चित्ता से, that, कि the sky, आकाश, will be, रहेगा, चाउनी, पीला, a heat his, एक गर्मी की, his means होती है, चका चौन्थ, will lie, पड़ी रहेगी, like a pall, पॉल होता है कफन, एक कफन की तरह, on the land escape, धर्ती पर, यानि गर्मी के मोसम में, मई, जून का जो महिना होता है, दिल्ली में, या भारत, नौर्थ इंडिया में, उत्तर भारत में, अकसर यूपी में, बिहार में, मध्य प्रदेश में, राजस्थान में, और दिल्ली में, बहुत ज्यादा गर्मी होती है, इतन चका चौन, विल लाई, पड़ी रहेगी, लाइक अपॉल, एक कफन की तरह, on the land escape, धर्ती पर, देलाइट, जो दिन की रोशनी होगी, यानि जो धूप होगी, विल हैप, उसमें होगा, अ हार्ड ग्लेयर, एक हार्ड कठोर, ग्लेयर, चमक, तीखी चमक, एक चका चौन, ब बलके चका चौन होगा, बहुत ज्यादा तेज होती है, रोशनी, आँख भी नहीं खुल पाती है, उस धूप में, तो जो ब्राइटनेस होती है, वो तो सुकुन देने वाली होती है, लेकिन इसमें क्या होता है, ग्लेयर होता है, हार्ड ग्लेयर, एंड दा अर्थ और धर् दिखेगी, लाइक, जैसे के डाइंग मर रही हो, ओफ हीट स्टोक, लू लगने से, जैसे गर्मी लगने से, लपट लगने से, लू लगने से, धर्ती मर रही हो, ऐसा लगता है, as किपलिंग रोट, जैसा के किपलिंग ने लिखा था, My family, मेरा परिवार, came to Delhi, दिल्ली आया, at the beginning, प्रारंभ में, of a hot season, एक गरम मौसम की, एक गरम मौसम की शुरुआत में, मेरा परिवार दिल्ली आया, And, or, after going through, going through मतलब बिताने के बाद, after बाद में, going through बिताने के, Their first summer, अपना पहला गरीश मकाल, अपना पहला गरीश मकाल बिताने के बाद, in Northern India, उत्तर भारत में, became हो गया, यानि, मेरा परिवार अपना आधा गरीश मकाल, North India में बिताने के बाद, मेरा परिवार कैसा हो गया, half hysterical, आधा पागल, इतनी गरमी पढ़ती है, North India में, So, when, so, आता है, when, जब, one evening, एक शाम को, towards the end of June, जून के अंत की ओर, जून के अंत में, एक शाम को, Storm clouds, तूफानी बादल, suddenly, अचानक, appeared, दिखाई दिये, in the sky, आकाश में, my servant, मेरा नौकर, whom, जिसको के, I had brought, मैं लाया था, over, अलब साथ में लाया था, from Calcutta, कलकता से, burst into the room, एक दम दोड कर कमरे में आया, crying, चिलाते हुए, in a voice, एक आवाज में, चोग्ड, जो के रुंधी जा रही थी, with emotion, भावनाओं से, clouds, the clouds, क्या चिलाया वो नौकर, बादल आ गए, बादल आ गए, we left, हमने छोड दिया, our dinner, अपना dinner, अपना साम का भोजन कर रहे थे, dinner, छोड दिया, and rushed out, और बाहर दोड़े, into the veranda, वरामदे में, there were indeed, वहाँ, वरामदे में, बाहर आकाश में, वरामदे में आकर देखा, कि there were indeed clouds, वास्तम में, वहाँ, बादल थे, piled up, धेर के धेर, in black masses, काले धेरों में, मास भी धेर होता है, यानि, भीड होती है, तो काले बादलों की भीड थी, और पाइल भी धेर होता है, against the usual grey, against, यानि, against में इस खिलाफ होता है, तो विपरीत, यहाँ पर हुगा, विपरीत, the usual, जो कि प्राया होते थे, grey, भूरे रंके, प्राया जो भूरे रंके बादल होते थे, उसके विपरीत, आज, black masses, काले रंके बादल थे, of the evening, शाम को, यानि, शाम को, usually, grey होते थे, प्राया, भूरे होते थे, लेकिन, आज, काले थे, with welcome flashes of lightning, जिसमें के, welcome, स्व अधि, of lightning, lightning, बिजली की, बिजली कड़क रही थे, और बादल गिर रहे थे, it was, ऐसा लग रहा था, as if, मानो के, we had gone through, हमने जेला हो, gone through, हमने जेला हो, the seas of laknau, सीज, घेरा, ओफ लखनव, लखनव का, यह जो लखनव का घेरा, सीज, ओफ लखनव, यहाँ पर reference है, यह आजादी की, लड़ाई के समय का reference है, आजादी के, लड़ाई के समय, सोतंत्रता से नानियों ने, 1857 में, लखनव का घेरा डाल दिया था, तो उस घेरे के टाइम, ना कोई कहीं बाहर जा पा रहा था, ना अंदर आ पा रहा था, तो पुरा ऐसा वातावरन हो गया था, अंग्रेजों के लिए खास कर, कि वो घबराहट की स्थती में आ गए थे, जब लखनव का घेरा डाला था, सोतंत्रता से नानियों ने, तो ऐस लग रहा था, इट वोज एज एफ, ऐसा लग रहा था, वी हैड गॉन थ्रू, हमने जहिला हो, दा सीज ओफ लखनव, लखनव का घेरा, एंड हर्ड, और अब सुना हो, दा पाइपस ओफ दा कैमवेल, तो कैमवेल, ये मेरे पास एक इतिहास की पुस्तक है, इससे शायद बहतर समझ जाएं कि बात क्या है, देखिए, जनरल आउट्रेम और हैवलोग फोर्च देर वे इंटू दा रैजिडेंसी और सेप्टेंबर 20, यानि मैंने जब आपको बताया कि जो स्वतनता सेनानी थे 1857 में, उन्होंने घेरे डाल दिया था रैजिडेंसी का, तो ये जनर सेनानियों ने डाल रखा था, तो फिर Sir Colin Campbell with a strong relieving force, उसके बाद Sir Colin Campbell आये, एक ताकतवर relieving force के साथ, एक सेना के साथ, रीजड वो पहुँचे, the outskirts of the city, यानि शेहर के बाहर, in March 1858, March 1888 में, लखनव इवेंच्वली फैल इंटू दा हैंड्स ऑफ दा बिर्टिश, तो लखन ये एक तस्वीर भी है, ये इतिहास की पुस्तक है, the recapture of लखनव नाम से है, और इसमें आप जो देख रहे हैं, ये जो तस्वीर है, बड़ी ही दुखद है, और इसके नीचे नोट भी लिखा हुआ है, ये ICSC की बुक है, the English officers and soldiers behaved warvarously, जो अंग्रेज अफसर थे और सैनिक उन्होंने बड़ा दुष्टता पूर्वक विवहार किया, बरवर तरीके का विवहार किया, after they got लखनव, जब उनको लखनव वापस मिल गया, under their control, उनके नियंत्रन में, they even searched, यहां तक कि उन्होंने तलाशी ली, the dead bodies, मृतक शरीरों की, ये देख रहे हैं, आप मृतक शरी वर केरिंग इन देर पॉकेट्स, योकि सैनेक और कुछ दूसरे जो भारतिये लोग थे, उनकी जेवों में, खर, ये तो एक अलग इतिहास की घटना रही, अपने चैप्टर पर हम वापस आते हैं, जो चीज़ हम पढ़ रहे थे, वापस देखते हैं उसको, तो अब जब क बादल आए, अचानक से, तो ऐसा महसूस किया, इट वोज एज एफ वी हैड गॉन थ्रू दा सीज ओफ लगनव, तो ये ऐसा लग रहा था जैसे कि हम लगनव के घेरे को हमने जहला हो, अंदर उसमें बंद रहे हो, और हमने पाइप्स आप कह सकते हैं, तोपों की या लेटा, वाकिंग, चहलते हुए, इन दा मेंडेप हिल्स, मेंडेप पहाडियों पर, इन हिल्स फर्स समर, अपनी पहली गर्मी में, इंग्लेंड, इंग्लेंड में, रिमेंबर्ड, उसने याद किया, all this, इन सब चीजों को, इन सब बातों को, and wrote to us, और उसने हमें लिखा, I shall never forget it, मैं इसको कभी नहीं भूलूंगा, the cows, गाएं, the smell of hay, smell, means गंध, of hay, भूसे की, and farmyard, और farm का आहाता, the grassy path, घास वाला रास्ता, with tall white flowers, tall, उचे, white, सफेद, फ्लार्स, फूलों के साथ, यानि घास से भरा हुआ रास्ता, जिसमें के, लंबे, सफेद, फूल है, red poppies, लाल रंग के, पूपी के, फूल है, nettles, जंगली पौधे, and honeysuckle, honeysuckle, मधूलता, एक बेल होती है, मधूलता, बोलते हैं उसको, the English countryside, अंग्रेज देहात, countryside देहात, अंग्रेजों का देहात, we dream about, जिसके बारे में हम सपना देखते हैं, Have you read, क्या आपने पढ़ा है, Rudyard Kipling, Rudyard Kipling का, at the end of the passes, at the end of the passes, Rudyard Kipling का आपने पढ़ा है, All the time, पूरे समय, I was thinking, मैं सोच रहा था, about a conversation, एक बात्चीत के बारे में, in it, जो कि इसमें है, which I still remember very well, जो कि मुझे अभी भी बहुत अच्छे से याब है, तो ये Rudyard Kipling के, at the end of the passes से लिया गया, एक conversation है, एक बात्चीत है, जो यहाँ पर quote की गई है, ये दो characters हैं, जिनके बीच में बात्ची चल रही है, Summer evenings, गर्मी की शामे, in the country देहात में, stained glass window, stained glass रंगीन काच की खिड़कियां, light going out, रोशनी बाहर जाती हुई, and you and she, और तुम और वो, jamming your heads together, jamming means टकराते हुए, your heads अपने सिर together, साथ साथ, over one hymn book, over उपर one hymn book, एक भजनों की किताब, hymns होती है, इसायों के भजन होते हैं, तो hymn book होती है, तो एक भजनों की किताब के उपर तुम दोनों आपस में अपने सर टकराते हुए, sad motrem, ये motrem एक करेक्टर है, उसने कहा, yes, हाँ, and a fat old cock chaffer, और एक fat, मोटा, old, बड़ा, cock chaffer, भोड़ा, hitting you, चोट करता हुआ, in the eye, आपकी आँखों में, when you've walked home, जब आप घर की ओड़ जा रहे हों, smell of hay, घास की गंद, भूसे की गंद, and a moon, और एक चंदर्मा, as big, इतना बड़ा, as a band box, जितना के एक band box होता है, band box, एक बकसा होता है, जिसमें पोशाक रखते हैं, जितना के band box, यानि पोशाक रखने का डिबबा, sitting, बैठा हुआ, on the top, उपर, of a hay cock, hay cock, यानि घास का, या भूसे का जो धेर है, उसका उपर का नुकिला सिरा, hay cock हुआ, तो उस hay cock के उपर बैठा हुआ है, कौन, moon, चंद्रमा, जो की इतना बड़ा है, जितना के band box होता है, bats, चमगादणे, roses, गुलाब, milk, दूद, and midges, और मच्छर, sad long days, long days, ये एक और character है, उसने कहा, must have been terrible for those men to think about it all in June in India, must have been terrible, ये बड़ा भयानक होगा, for those men, उन लोगों के लिए, to think, सोचना about it, इसके बारे में, all, इन सब चीजों के बारे में, in June, जून के महीने में, in India, भारत में, यानि भारत में रहने वाले लोग, जून के महीने में, इन सब चीजों के बारे में, सोच नहीं सकते, उनके लिए ये बड़ा मुश्किल है, it was this uniformity, ये थी, uniformity, एकात्मकता, यानि जो इन्डिया का मौसम है, वो गर्मी में, तो गर्मी ही पड़ेगी, सर्दी है, तो सर्दी ही पड़ेगी, बारिश है, तो बारिश पड़ेगी, तो ये uniformity है भारत के मौसम की, ये एकात्मकता थी, of our weather, हमारे मौसम की, यानि भारतिय मौसम की, that made, जिसने बनाया, its changefulness, इसके बदलने की आदत, इसके परिवर्तन को, in England, England में, so pleasant, इतना सुखद, to me, मेरे लिए, यानि, England का जो मौसम है, उसकी जो परिवर्तन शीलता है, उसको मेरे लिए सुखद बना बिया, किसने, भारत के मौसम की, यूनिफॉर्मिटी ने, भारत के मौसम की, एकात्मकता थाने, and if you are, और यदि आप हो, once reconciled, once एक बार, reconcile मतलब होता है, समझोता करना, तो एक बार अगर आप समझोता कर लें, या सामझस से बिठा लें, या अपने आपको अनुकूलन कर लें, अपना सामझस से बिठा लें, to it, इसके साथ, यानि, England के मौसम के साथ, you really enjoy, तो आप वास्तम में आनन्द लेंगे, it's इसकी, यानि, England के मौसम की, mischief making, शरारतों का, and even its downright misbehavior, और इसकी downright एकदम misbehavior, दुर्वयभार, तो जो England के मौसम का दुर्वयभार है, जो शैतानी है, जो बदमाशी है, आप उसका आनन्द लेंगे, अगर एक बार आप उसके साथ सामंझस से बिठा लें, और भाई भारतिय होने के नाते, हम तो यह भी कह सकते हैं, भारतिय मौसम के साथ, आप सामंझस से बिठा लें, तो इसका भी आनन्द ले सकते हैं, अगर गर्मी का मौसम है, मैई-जून का मालीजे मौसम है, हमारे यूपी में बहुत गर्मी पढ़ती है, तो आप यह मान के चलिए, कि आप अफरीका की सेर करने निकले हैं, और नॉर्थ इंडिया में, हमारे यूपी में बढ़ी सर्दी पढ़ती है, जब दिसंबर और जनवरी का महिना होता है, तो उस वक्त आप यह मान के चलिए, कि आप यूरोप की सेर करने निकले हैं, तो सामन जेसे तो आप कहीं के मौसम के साथ बिठा लें तो उसी को एंजॉय कर सकते हैं खेर हमें क्या लेना हम आगे बढ़ते हैं इनी की बात सुनते हैं आगे यह क्या कह रहा है I do not know मुझे नहीं मालूम why क्यों W.H. Davies के यह जो लेखक हैं W.H. Davies यह एक बड़े प्रसिद लेखक हैं वेल्श के और उन्होंने एक किताब लिखी है जिसको यहां पर रेफरेंस भी उन्होंने बाद में दिया है Davies in his poem on laser लेजर पर जो उन्होंने लिखी है वैसे तो एक book है वो autobiography है autobiography of a super tramp tramp मतलब आवारा होता है तो यह बड़े घुमंतु रहे हैं W.H. Davies और उन्होंने इस पर एक किताब लिखी है तो उसमें यह शिकायत है हमारे लेखक की नीरासी चौधी की I do not know मुझे नहीं मालूम भाय क्यों W.H. Davies in his poem on laser लेजर पर उन्होंने जो कविता लिखी है उसमें did not include कि उन्होंने शामिल क्यों नहीं किया दब वैदर मौसम को among those things उन चीजों में for which जिसके लिए a man must have time एक व्यक्ति को समय रखना चाहिए यानि व्यक्ति के पास मौसम के लिए समय होना चाहिए and did not say और उन्होंने क्यों नहीं कहा that it would be कि ये होगा a poor life एक बेकार जीवन यानि एक निमनिस्तर का जीवन if he had not यदि उसके पास नहीं है यानि यदि एक मनुष्य के पास मौसम के लिए समय नहीं है तो उसका जीवन पूर है निमनकोडिका है I think मैं सोचता हूँ I have at last got के at last अंतत है I have got मुझे मिल चुका है मैं प्राप्त कर चुका हूँ a better understanding एक बहतर समझ of किस चीज की समझ of the Englishman's grievance Englishman अंग्रेजों की grievance शिकायत against his weather जो कि उसकी अपने मौसम से है यानि एक अंग्रेज व्यक्ती की अपने मौसम से जो शिकायत है मैं उसकी बहतर समझ प्राप्त कर चुका हूँ ये मुझे लगता है then even he has then means अपेक छाकित even be he has वो रखता है यानि जितनी समझ अंग्रेज खुद रखता है उससे ज्यादा समझ मुझे है उसकी शिकायत की यानि वो शिकायत क्यों है उनको अपने मौसम से इस बात की समझ अंग्रेजों को जितनी है उससे भी ज्यादा निराजसी चौधरी को है ये उनका कहना है to complain शिकायत करना about it इसके बारे में यानि मौसम के बारे में is है a national pastime एक राश्ट्रिय मनोरंजन which has misled जो के misled का मतलब होता है जिसने के ध्यान भटकाया है which has misled जिसने के ध्यान भटकाया है the world संसार का and or led outsiders और बाहरी लोगों को lead की second form है ये misled की second form misled और ये lead की second form led तो ध्यान भटकाया है और lead की second form led होई तो मतलब ये इसने प्रेरित किया है और बाहरी लोगों को प्रेरित किया है to give credit, to give देने के लिए credit share to the Englishman, अंग्रेज को for attributes, attributes गुन, उन गुनों का which, जो के he really owes, he वह, यानि के अंग्रेज व्यक्ति really, वास्तम में owes, मतलब रिणी है to his weather, अपने मौसम का यानि अंग्रेजों के अंदर जो अच्छे गुन है वो उन गुनों के लिए अपने मौसम के रिणी है मौसम की वजह से उनके अंदर अच्छी qualities है attributes, यानि अच्छे गुन है but, लेकिन, before I speak इससे पहले के मैं बोलूं about this इसके बारे में I should like मैं चाहूंगा to observe कहना that के I think मुझे लगता है he really loves it he was यानि कि अंग्रेज व्यक्ती really वास्तम में loves, प्यार करता है it, इसको इसको मतलब मौसम को अपने मौसम को वास्तम में प्यार करता है and that is why और यही कारण है he is always quarreling with it हमेशा इससे जगडता रहता है यानि वो अपने मौसम से प्यार करता है इसी लिए इससे हमेशा जगडता रहता है was it not क्या यही बात नहीं थी la roche for called हो सकता है मैंने गलत प्रणॉम्स किया हो क्योंकि यह एक फ्रेंच ओथर का नाम है who said जिसने कहा था that if one were to judge if यदि one कोई व्यक्ती were to judge पता लगाना चाहे love, प्रेम का by the greater part of its effects यानि greater, ब्रहतर, बड़े part, भाग of its effects इसके प्रभाव का यानि इसके प्रभावों से प्रेम का पता लगाना चाहे कोई तो it would seem ऐसा लगेगा to be more like hatred कि यह नफरत ज्यादा है than friendship बजाए दोस्ती के यानि देखिए थोड़ा सा इसको समझने कोशिश कीजे कि यदि लेखक कहना चाहरा है कि अंग्रेज लोग अपने मौसम से इसलिए जगरते हैं कि वो उस मौसम से प्यार करते हैं उसके कहने का मतलब है कि जो इन लोगों में प्यार होता है उनमें आपस में जगरा होता है आपने देखा होगा कि भाई बहन होते हैं आपस में कितना लड़ते हैं उनमें कितना ज्यादा प्यार होता है दोस्तों में भी आपस में लड़ाई होती है लेकिन उनमें प्यार होता है पति-पतनी को तो आप जानते ही हैं लड़े विना उनका दिन नहीं बीठता लेकिन उनमें प्यार होता है तो यही बात आँ लेखक कहना चाहा रहा है कि यदी हम प्रेम को प्रेम का पता लगाना चाहें उसके effects के दोरा उसके बड़े के टाइम आप देखेंगे तो friendship नहीं दिखाई देगी, आपको hatred दिखाई देगी, जबकि वास्तम में वो प्यार होता है. Now, of that, there are so many means, बहुत सारे संसाधन हैं, अब जबके बहुत सारे संसाधन हैं, of protecting, यानि सुरक्षा करने के oneself अपने आपकी effectively प्रभावी तरीके से against bad weather, बुरे मौसम से. Even children, बच्चे भी in England, England में, do not seem, नहीं लगते to be put out, दूर रहते हुए, अलग रहते हुए, by it, इसके द्वारा, यानि अब तो इससे बच्चे भी नहीं डरते, जो बुरा मौसम है, इंग्लेंड का, उससे तो अब इंग्लेंड के बच्चे भी नहीं डरते, क्योंकि मौसम स अपनी सुरक्षा करने के, बहुत सारे संसाधन उपलब्ध हैं, on that rainy day, उस बरसात के दिन, in Wilshire, Wilshire में, I saw, मैंने देखा, a surprisingly large number, एक, surprisingly, आश्चेर जनक रूप से, large number, बहुत बड़ी संख्या, of them, उनकी, किनकी, बच्चों की, out, बाहर, in the fields, मैदानों में, and walks, और सड़क पर, footpath में, वोक करने की जगे हैं, टहलने की जगे हैं, there were even babies, यानि बच्चों को तो छोड़िये, वहां पर शिशु भी थे, बच्चा वो है, जो चल फिर सकता है, और शिशु बेबी कौन है, जो चल नहीं सकता, वो शिशु हो होता है, तो there were even babies, वहां शिशु भी थे, in their prams, अपनी गाडियों में, जो छोटे बच्चा को घुमाने के लिए, आपने देखा होगा, गाडियां होती है, तो उसको प्रेम बोलते हैं, तो शिशु भी थे, अपनी गाडियों में, and toddlers, toddlers, वो बच्चे होते हैं, जिन्हों अब ही चलना सीखा है, वो, वो स्वेगरिंग मतलब, चलते हुए, अकडते हुए, along in their bright jerseys, bright, चमकीली jersey, वो स्वेटर होता है, अपनी चमकीली जर्सियों में, अकडते हुए, चलते हुए, caps, अपनी टोपियों में, and mackintosh, mackintosh, एक लबादा है, बरसाती है, चोगा है, ह वो सब पहने हुए, बच्चे, unmindful, unmindful, मतलब, कोई ध्यान नहीं दे रहे, of the fine drizzle, fine बढ़िया drizzle बूंदा बांदी, जो अच्छी खासी बूंदा बांदी हो रही है, उस पर भी वो बच्चे, कोई ध्यान नहीं दे रहे, there were also, वहाँ पर थे, a number of gypsy families, a number of, यानि बहुत सार जिपसी families कौन होते हैं, जो घुमन्तू परिवार होते हैं, उनका कोई घर नहीं होता है, एक जगह वो रहते नहीं, जहां रुग गए, वहीं देरा डाल लिया, वहीं टेंट लगा लिया, वहीं रह लिये, तो वो जिपसी families होती हैं, तो वहाँ पर बहुत सारे घुमन्तू बैठे हुए, बाइदा कारवा, अपने कारवा, वो एक बड़ी इसी गाड़ी बना लेते हैं, और एक गाड़ी क्या, बहुत सारी गाड़ियां होती है, एक के पीछे एक समू होता है गाड़ियों का, तो अपने कारवा के पास, उन गाड़ियों के पास, आराम करते हुए, the children बच्चे यानि उन घुमंतू परिवारों के बच्चे tumbling लोड़कते हुए close by पास ही में यानि बच्चे भी आराम से पल जाते हैं उनके इधर उदर लोड़कते हुए मिट्टी में खेलते हुए कुछ मिट्टी में खेले कुछ मिट्टी खाई और बड़े मजबूत होते हैं उनकी immunity जबरदस्त होती है तो उनके बच्चे वहाँ पर लोड़कते हुए and the horse grazing और घोड़े घास चरते हुए at a little distance थोड़ी दूड़ी पर looking the most composed of the group looking जो दिखाई दे रहे थे the most composed सरवाधे composition of the group some more now to come अब आते हैं to the main point मुख्य विंदू पर I think मैं सोचता हूँ the weather मौसम ने has very largely entered यानि मौसम बहुत विशाल तरीके से entered प्रवेश कर गया है into the formation formation होती है बनावट सनरचना तो बनावट में सनरचना में of the English man's mind अंग्रेजों के दिमाग की अंग्रेजों के दिमाग की जो सनरचना है उसमें मौसम प्रवेश कर गया है and or the training प्रशिक्षन of his sensibilities उसकी समवेदनाओं के उसके समवेदनाओं का जो प्रशिक्षन है और उसका जो मस्तिश्क है उसकी सनरचना में मौसम बहुत ज्यादा प्रवेश कर गया है it has made him it यानि मौसम ने has made him उसको बना दिया है यानि अंग्रेजों को बना दिया है responsive respond करना मलब प्रतिक्रिया देना responsive यानि प्रतिक्रिया देने वाला to changes परिवर्तनों के प्रति in the environment जो के वातावरण में होते हैं capable उसको समर्थ बना दिया capable means समर्थ तो अंग्रेज को समर्थ बना दिया है of meeting meeting मतलब मिलना होता है लेकिन यहां मतलब हुआ सामना करना तो सामना करने में समर्थ बना दिया है किस चीज़ का सामना करने में surprises जीवन में आपने देखा हुआ कुछ चीज़ है suddenly हो जाती है तो वो कहला दें surprises तो जीवन में जो अचानक से होने वाली बाते हैं उनका सामना करने में समर्थ बना दिया है of all kinds हर प्रकार के both दोनों ही pleasant and unpleasant तो कुछ जो घटना अचानक घटती है उनमें से कुछ pleasant होती है यानि सुखद होती है और unpleasant दुखद होती है तो दोनों ही प्रकार की घटनाओं का सामना करने में समर्थ बना दिया है मौसम ने and of taking और लेने में contentemps ये contentemps मतलब वही अचानक से होने वाली घटनाएं या दुर घटनाएं with good humor good humor होता है सकारात्मकता सकारात्मकता के साथ लेने में समर्थ बना दिया यानि वह जितनी भी अचानक होने वाली घटनाएं या दुर घटनाएं उनको सकारात्मक तरीके से लेते है नकारात्मक तरीके से नहीं लेते good humor above all और सबसे उपर it has made him इसने उनको बना दिया है यानि मौसम ने अंग्रेजों को बना दिया है observant observant means अवलोकन करता of and susceptible to susceptible means समवेधनशील to concrete details concrete abstract का opposite होता है यानि solid details विवरण यानि एक विवरण के प्रती वो इतने समवेधनशील है और इतने observant यानि अवलोकन करते हैं ध्यान से देखते हैं चीजों को observe करते हैं और ये सब कुछ उनको किसने प्रदान किया है ये सामर्थ है उनको किसने प्रदान की है उनके मौसम ने लेखक के अनुसार उनका मौसम responsible है उत्तरदाई है इन सब अच्छे गुणों के लिए I was very much intrigued I was मैं था very much बहुत ज्यादा intrigued means जिग्यास हुँ यानि मुझे बड़ी जिग्यासा हुई by his absorption his उसके absorption समावेश के द्वारा in small things छोटी छोटी चीजों में यानि जो एक अंग्रेज व्यक्ती है वो छोटी छोटी चीजों में absorb means डूब जाना भी होता है तो छोटी छोटी चीजों में कैसे डूबा हुआ है या छोटी छोटी चीजों को उसने अपने जीवन में कैसे समाहित किया हुआ है कैसे उनका समावेश किया हुआ है इसको लेकर मुझे बड़ी जिग्यासा हुई a boss a knocker a hinge a paw foot to a chair तो a boss बॉस क्या है जो बिल्डिंग बनाने में आर्किटेक्शर में एक उभरी हुई कलाकृती होती है जिसको बॉस बोलते हैं सजावट के लिए तो वो सजावट का तरीका आर्किटेक्शर का knocker KNOC के knock कमता होता है खट-खट आना आपने देखा होगा कि जो हमारे पुराने दर्वाजे है आपके आपका कोई पुराना घर हो तो उसमें देखना कि कडासा लटका होता है गोल-गोल आगे कि बाहर से कोई आया तो उसको knock कर दे कॉल बेल तो होती नहीं थी अब तो कॉल बेल बजा देते हैं लोग तो हम दर्वाजा खोलने आ जाते हैं लेकिन जो हमारे पुराने घर थे उनमें हर जो बाहर मिली जो में गेड होता था उस पर एक गोल-गोल कडा लटका रहता था जिसको के लोग खट-降टा देते थे हिला देते थे तो वो दर्वाजा खट-خटाने की अवाज आती थी और अंदर से विक्ति आके खोल देता था तो उसको कहते थे नौकर अ भिलार ॐ होता है कबजा होता है आपने देखा होगा कि जो दरवाजे हैं चोखट के साथ जुड़े होते हैं एक हिंज से कबजे से उसको हिंज बोलते हैं अब पौफुट पौफ़ पंजाब फुट पैर टुट चेर लकड़ी यानि जो कुरसी है कुरसी की टांग वो पंजे के आकार की अंग्रेज़ लोग बनवाते हैं और मैं क्या बोलूं और सारे लकड़ी की जो चीजें हैं उनके बारे में मैं क्या बात करूं बहुत सारी चीजें हैं जिस पर वो बहुत ध्यान से कारीगरी करते हैं और अ रोट आईरण गेट ये डेख सारी लोहा होता है कच्चा लोहा होता है जिससे दरवाजे बनाए जाते हैं तो अ रोट आईरण गेट तो जो लोहे का दरवाजा है देख सारी लोहे का दरवाजा है उस पर जो कलाकृति की जाती है Seems to have an irresistible fascination for him seemed प्रतीत होते हैं to have जैसे के उनमें हो an irresistible irresistible क्या होता है जिसको आप control नहीं कर सकते unyantrit fascination होता है जादू, सम्मोहन for him किसके लिए अंग्रेज व्यक्ति के लिए एक अंग्रेज व्यक्ति के लिए इन छोटी छोटी चीजों में a niyantrit जादू है यानि वो उससे समोहित रहते हैं वो उन चीजों को अपने जीवन में समाहित करते हैं John Clare may have been a highly developed Englishman John Clare ये एक अंग्रेज लेखक है may have been वो रहा होगा a highly developed Englishman, एक highly बहुत ज़्यादा developed विकसित Englishman अंग्रेज व्यक्ति in his sensibility अपनी समवेदन शीलताओं में to small creatures छोटे जानवरों के प्रती छोटे प्राणियों के प्रती but लेकिन unless he had been typically English unless यदि न he had been वो होता यदि वो न होता typically English यानि विशेश रूप से अंग्रेज व्यक्ति अगर वो अंग्रेज नहीं होता he could never have written तो वो कभी नहीं लिख पाता about बारे में किसके बारे में the frog मेढ़क के बारे में half fearful जो के आधा डरा हुआ है jumping कूदते हुए across the path रास्ते को पार करते हुए the little mouse छोटा चूहा leaving its hole अपने बिल्स को छोड़ता हुआ अपने बिल से निकलता हुआ in the evening शाम को and nimbling और कुतरता हुआ with timid dread timid यानि डरा हुआ dread भै डरे हुए भै के साथ beneath the swath घास के डेर के नीचे beneath means नीचे the swath घास के डेर के नीचे or the jetty snail or या the jetty means काली snail creeping रेंगते हुए from mossy thorn mossy moss होती है काई mossy काई लगे हुए thorn काटा होता है लेकिन यहाँ पर जाड़ी काटेदार जाड़ी के पास रेंगती हुई with earnest heed earnest यानि बहुत ज्यादा गंभीर heed means ध्यान से and tremulous intent tremulous कपकपाते हुए intent इरादों के साथ यह सारे शब्द उसने इन छोटी छोटे प्राणियों के लिए प्रयोग किये हैं कपकपाते इरादे बहुत ध्यान से तो I saw मैंने देखा some of this interest इस रुची में से कुछ यानि ये रुचियां कुछ देखी मैंने in little things छोटी छोटी चीजों में and it seemed और ये लगा to lend an extraordinary jest कि to lend means प्रादान करना और मुझे ऐसा लगा कि इस छोटी छोटी चीजों में जो रुचियां हैं इन्होंने प्रादान किया है an extraordinary means असाधारन zest means उत्साह to an Englishman's life एक अंग्रेज आदमी के जीवन को एक अंग्रेज आदमी के जीवन को असाधारन उत्साह प्रादान किया है इन छोटी छोटी चीजों में जो उनकी रुची है उसने in Wells Cathedral Wells के Cathedral में I was wine में खरीद रहा था some picture postcards कुछ picture postcard आपने देखा होगा अब तो क्योंकि पत्र लिखे नहीं जाते तो postcard और लिफाफे हम लोग प्रियोग नहीं करते हैं अब तो mail भीजते हैं लेकिन जब हम postcard भेजा करते थे या लिफाफे भेजा करते थे तो बड़े अच्छे postcard आते थे जिन पर के तस्वीरें छपी होती थी जैसे आप अगर ताज महल घूमने जाएं तो वहाँ पर postcard मिलते थे जिन पर ताज महल की तस्वीर बनी होती थी या दिल ली जाएं लाल कले की तस्वीर बनी होती थी कहीं भी जाएं किसी बड़ी जगह घूमने जाएं तो वहाँ पर postcard मिलते थे जिन पर के उस जगह की तस्वीरें बनी होती थी तो लेखा कहरा है कि इन वेल्स वेल्स में जब मैं देखने गया I was buying मैं खरीद रहा था some picture postcards कुछ तस्वीरों वाले postcard and or my English companion मेरे अंग्रेज साथी साथ में उनके एक अंग्रेज था picked up उसने उठाया and tossed over और फैंका मेरी तरफ one एक postcard which showed जो कि दिखाता था यानि जिस पर के बनी हुई थी a small figure एक छोटी तस्वीर एक छोटी आकरती in relief relief का मतब एक उभरी हुई कलाकारी होती है यानि आप अपने हाथ से उसको touch करें तो उभरी हुई लगती है आप नोट पे भी अगर आप आँक बन करके touch करें नोट पे भी कुछ उभरा हुआ लिखाई होती है जिनके पास द्रिष्टी नहीं होती तो वो नोट को छूगे पहँचान लेते हैं कि यह इतने का नोट है तो उस पर यह relief का मतलब वोई उभरी हुई कलाकरती उस पर बनी हुई थी of the virgin of the annunciation तो यह the virgin of the annunciation जो virgin Mary है यानि ईसा मसीह की माता उनकी तस्वीर है और virgin of the annunciation का मतलब annunciation उस समय की तस्वीर है जबके गैब्रियल जो एंजिल था उस ने आकर उनको बताया कि आप एक बच्चे की माँ बनेंगी और वो बच्चा मसीहा होगा पेगंबर होगा तो उस वक्त की जो तस्वीर है उसमें Virgin Mary की तस्वीर होती है साथ में जो एंजल गैबरियल है उसकी भी तस्वीर होती है तो ये तस्वीर उस पर बनी हुई थी The Virgin of the Annunciation यानि जिस वक्त Virgin Mary को ये सूचना दी गई थी कि आप एक बच्चे की माँ बनेंगी Saying और उसने मेरी तरफ ये पोस्ट कार उचाला ये कहते हुए Saying कहते हुए You might take that आप इसको ले सकते हैं Mr. Chaudhry यानि निराज सी चaudhry जो हमारे लेखक हैं उनको कहा उस अंग्रेज ने कि आप ये वाला पोस्ट कार ले सकते हैं My own choice और मेरी खुद की जो चोईस थी जो मैंने पोस्ट कार चुना था On the contrary इसके विपरीत जो मेरी चोईस थी यानि लेखक ने जो पोस्ट कार चुना था वो था Was for the views of the whole building ऐसे पोस्ट कार उसने चुने थे लेखक ने जिसन में कि पूरी बिल्डिंग का पूरी इमारत का view था चित्र था At Cambridge again और Cambridge में A very famous English writer एक बहुत प्रसिद अंग्रेज लेखक asked me उसने मुझे पूछा When he heard जब उसने सुना That I had just been मैं अभी अभी गया था To the Fitzwilliam Museum Fitzwilliam Museum है ये Cambridge में हैं Fitzwilliam Museum जब उसने सुना कि मैं Fitzwilliam Museum गया था Whether कि क्या I had seen मैंने देखा था A little picture एक छोटी तस्वीर From a Pridela piece एक Pridela piece की यानि Pridela piece क्या होता है वेदी होती है या मंच होता है या मूर्ती होती है उसके पीछे जो चित्रकारी होती है उसको Pridela piece बोलते हैं तो क्या मैंने वो तस्वीर देखी थी मूर्ती के पीछे की चित्रकारी bought a picture postcard of it और इसका picture postcard भी खरीदा था बट लेकिन he was referring वो बात कर रहा था to another picture एक और तस्वीर की so I went again इसलिए मैं फिर गया and found it और इसको पाया to be one एक ऐसी तस्वीर which was quite familiar to me जो मेरी पूरी तरीके से परचित थी जिससे मैं परचित था from a reproduction एक reproduction के माध्यम से reproduction क्या होता है replica होती है जैसे कि आप अगर आगरा आते हैं ताज महल घूमने जाते हैं तो वहाँ पर छोटे-छोटे आपको ताज महल मिलेंगे उनको reproduction या replica बोलते हैं कुछ लोगों के घरों में जैसे आपने Mona Lisa की तस्वीर देखी होगी तो वह उसका reproduction होता है replica होती है उसी की तो from a reproduction I had at home तो उसकी एक reproduction यानि आप हिंदी में बोलें तो प्रतिकृति बोल सकते हैं इसको उसकी एक प्रतिकृति से जो के मेरे पास घर में थी I had at home मेरे घर पे थी बट लेकिन which I had quite unaccountably overlooked लेकिन जिसको के I had quite unaccountably यानि बड़े साधारन धंग से बिना किसी वजह के मैंने उसको overlook किया था यानि अंदेखा किया था It was the picture ये तस्वीर थी Of the Miracle of St. Genovius Miracle चमतकार of St. Genovius सेंट्स हुए हैं Christianity में बहुत सारे और उन्होंने बड़े बड़े चमतकार किये हैं जैसे St. Genovius ये मरे हुए लोगों को पुनेह जिंदा कर देते थे बीमार लोगों को अच्छा कर देते थे तो इस प्रकार के चमतकार इसाही धर्म में संतों के द्वारा किये जाते हैं इसाही धर्म में क्या मुझे लगता है कि सभी धर्मों में ऐसी बाते होती हैं कि उन्होंने किसी बीमार को चूलिया तो वो अच्छा हो गया किसी मृत वेक्ति को चूल लिया उसको जीवंदान दे दिया जैसे के हमारे श्री कृष्ण जी ने परिक्षित को जीवंदान दिया था जब परिक्षित को वो ब्रहमास्तर लग गया था और वो उसकी इम्रत्य हो गई थी तो उसको श्री कृष्ण ने जीवंदान दिया था तो ऐसे चमतकार हर same characteristic the same यही characteristic विशेष्टा is illustrated दिखाई देती है परिलक्षित होती है by the extraordinary sensitiveness extraordinary असाधरन sensitiveness सम्विदन शीलता that the English people show that जो के the English people अंग्रेज लोग शो दिखाते हैं प्रदर्शित करते हैं to the inherent attributes inherent छिपे हुए निहित attributes गुण ओफ वुड लकडी के stone पत्थर के metal धातू के और glass या कांच के यानि लकडी में पत्थर में धातू में और कांच में जो गुण हैं उनके प्रती अंग्रेज लोग जो सम्विदन शीलता प्रदर्शित करते हैं उसमें भी यही विशिष्टा दिखाई देती है they seem वो प्रतीत होते हैं to be drawn खिसते हुए by them उनके द्वारा यानि लकडी उन्हें खिसती है पत्थर उन्हें खिसता है धातू उन्हें खिसती है और कांच उनको खिसता है they seem to be drawn by them वो उनसे खिसते हुए उनकी तरफ खिसते हुए प्रतीत होते हैं as वैसे ही जैसे के cats are बिल्लियां खिची चली जाती है by the texture बनावट के द्वारा texture means बनावट या बनावट के द्वारा of velvet velvet मलमल की and satin satin भी एक कपड़ा होता बहुत मुलायम होता है तो यह जो मुल बनावट की ओर जैसे बिल्लियां खिची चली जाती है वैसे ही अंग्रेज लोग लकडी पत्थर धातू और कांच की चीजों की तरफ खिचे चले जाते हैं we in the tropics we हम in the tropics यानी जो हमारे कटे बंधिय शेत्र है ट्रोपिक्स कहलाते हैं यानी ट्रोपिक ओफ कैंसर और ट्रोपिक ओफ कैप्रिकॉन गर्क रेखा और मकर रेखा के बीच का जो शेत्र है वो ट्रोपिक्स कहलाता है हम उसी के अंदर आते हैं तो we in the tropics हम in tropics छेत्र में ट्रोपिक्स वाले शेत्र में यानी के कटे बंधिय शेत्रों में would never have dreamed of कभी सोच भी नहीं सकते सपने में भी नहीं सोच सकते आफ लीविंग छोडने का दब बीम्स बीम्स होती है शेहतीरें बीम के बीम तराजु को भी बोलते हैं लकडी की तराजु भी होती है और बीम लकडी की शेहतीरें भी होती है एक्सपोज्ड खुली हुई in a stately room एक शांदार कमरे में जैसे के सोलर एक कमरे का नाम है पैन हर्स प्लेश इसके बारे में हमागा पहले बात हो चुकी है तो ये जो सोलर है वो एक state dining room है बीच में बना हुआ है इस building के बीच में पैन हर्स प्लेस के बीच में और आफ पुटिंग आफ ब्रॉंज बुशेल या फिर हम ये भी नहीं सो सकते पुट मने रखने की आफ ब्रॉंज बुशेल ब्रॉंज कान से होता है बुशेल एक नापने का पैमाना होता है एक बाल्टी आप कह सकते हैं जिसमें के 35 लिटर से उपर कोई चीज आती है तो उसको बुशेल बोलते हैं तो एक कासे की बुशेल मैजर यानि नापने की जो बरतन है इन इट इसमें हम उस कमरे में नहीं छोड़ सकते इवन दो चाहे ये इट माइट है बीन कास्ट ये बनी हुई हो फ्रॉम दा गन्स गन्स बंदूकों से आफ दा इस्पैनिश आर्मेडा Spanish Armada की यानि Spanish Armada में जो बंदू के शामिल थी चाहिए यह उनी से बनी हुई क्यों नहों Spanish Armada के बारे में आप जानते होंगे यह Spain का fleet था यानि जहाजी बेड़ा था Spain का जिसमें के 130 जहाज थे पानी के जो के लिस्वन से चले थे मई 1588 में इंग्लेंड पर आक्रमण करने के लिए और उनका उद्देश क्या था Queen Elizabeth first के उखाड कर फैंकना उनके राज्य को उनके सामराज्य को उखाड कर फैंकना तो यह Spanish Armada की बंदूकों से ही बना हुआ क्यों नहों हम उस कमरे में शांदार कमरे में उस बुशेल को उस बाल्टी को नहीं रखेंगे An edge beam एक edge क्या होता है छिली हुई लकड़ी को छिल कर जो बनाया जाता है beam शेहतीर है तो एक छिली हुई शेहतीर वोड बी recent बने गुस्सा करना तो उसको देखकर गुस्सा किया जाएगा by us हमारे द्वारा यानि हम अगर एक छिली हुई शेहतीर लकड़ी की देखेंगे तो उस पर गुस्सा करेंगे क्या कहके as a symbol कि ये एक प्रतीक है of racial discrimination racial means नसलिय discrimination भेदभाव कि ये नसलिय भेदभाव का प्रतीक है if it could be seen अगर इसको देखा गया in a room एक कमरे में in which जिसमें के we had been put हमें रखा गया हो by an Englishman एक अंग्रेज आदमी के द्वारा यानि एक अंग्रेज आदमी के द्वारा हमें एक ऐसे कमरे में रखा गया हो जिसमें के asd beam यानि छिली हुई लकडी की शहतीरें लगी हो तो हम उस पर गुसा करेंगे कि ये जो शहतीरें हैं वो racial discrimination का प्रतीक हैं यानि नसलिय भेदभाव का प्रतीक हैं वो कैसे देखिए जो लकडी होती है उसके ऊपर पेड़ का आप तना देखिए पेड़ का जो तना होता है वो बाहर से जो उसकी छाल होती है वो काली होती है और हम लोग काले होते हैं एधर एशिया से गए हुए लोग तो अब जो छिली हुई लकडी है वो उपर की परत हट जाती है उसकी काली वाली जो छाल है और अंदर से जो लकडी निकलती है एकदम साफ सुत्री गोरी सफेद रंगी निकलती है तो हम ये महसूस करेंगे कि ये जो सफेद रंगी छिली हुई लकडी है इसकी शेतीरें लगी हुई है ये भेद भाव का प्रतीक है यानि वो जो बेड़ की छाल है बेड़ का जो तना है बाहर वाली जो छाल है वो तो हमारे रंग के जैसी है और उसको छीलने के बाद अंग्रेजों की तवचा है और जो काली वाली लकडी है उपर की जो छाल है वो हमारी तवचा है तो हम ऐसा महसूस करेंगे कि ये शेती ने इसलिए लगाई गई है कि हम अपने आप पर शर्मिंद की महसूस करें कि भई हमारी छाल तो जो हमारी खाल है हमारी जो तवचा है वो तो चाल के जैसी है और जो अंग्रेजों की तवचा है वो इस एड्स बीम के जैसी है यानि छिली हुई जो लकड़ी है उसके जैसी है We should not have noticed हम notice नहीं करेंगे हम ध्यान नहीं देंगे The slight, hulky seat waviness, leher in the seats seatों में यानि जो बैठने की बैंचें बनी हुई है seats of the benches in the marble hall जो marble hall है जो संगे मरमर का hall है उसमें bench बनी हुई है, उनमें एक waviness है उनमें एक leher है उसको हम नहीं महसूस करेंगे हम उस पर ध्यान नहीं देंगे marble hall of the headfield house इसका जिकर पहले ही आ चुका है, headfield house का and we would not have affectionately held up और हम affectionately प्रेम से भावनाओं के साथ नहीं समालेंगे नहीं सोचेंगे and contemplate contemplate means भी सोचना होता है, विचार करना होता है a piece in blue bristol glass एक piece यानि कोई एक वस्तू जैसे कोई glass है या कोई और क्रोकरी है, कोई कटोरी है of blue bristol glass नीले bristol काच की यानि नीले काच की बनी हुई कोई वस्तू है तो हम उसको उतने affectionately उतने प्यार से नहीं held up पकड़ेंगे and contemplated और नहीं उस पर विचार करेंगे जितना के अंग्रेज लोग करते हैं बस यसा है नहीं, हमको भी अच्छे लगते हैं नीले नीले काच के खुबसूरत ग्लास होते हैं, खुबसूरत क्रॉकड़ी होती है हमें भी अच्छी लगती है, पता नहीं नीला से चौदी यसा क्यों बोल रहे हैं अंग्रेजों के घरों के बड़े वाले यानि महान लोगों के घर अल्सो गिफ देते हैं एविडेंस यानि कि प्रमाण आफ दा लव, उस प्रेम का आफ कंक्रीट डीटेल्स जो के सूश्म विवरणों के प्रती होता है कंक्रीट मिंस वैसे तो मूर्थ होता है मूर्थ विवरण या सूश्म विवरण आपके लिए यानि बारीखियों बारीखियों के प्रती जो प्रेम होता है वो दिखाई देता है अंग्रेजों के घरों के आंतरिक भाग में इंटिरियर्स में दे आर वो होते हैं इन अवे एक तरीके से पॉसिबल संभव only केवल in that climate केवल उसी जलवायों में and weather और मोसम में यानि ऐसे जो घर हैं वो केवल उसी जलवायों और उसी मोसम में संभव होते हैं they were made उनको बनाया गया था by द्वारा and meant for और उनका उद्देश था यानि ए गर उन्हीं के लिए बने हैं उन्हीं के द्वारा बने हैं और उन्हीं के लिए बने हैं अब पीपल एक ऐसे लोगों के लिए, पीपल मतलब ऐसे देश के लोगों के लिए, अब भई ठंड पड़ती है, इंग्लेंड में, तो जब ठंड पड़ती है, तो शाम को इतनी कड़ाके की सर्दी में बाहर निकलना संभब नहीं होता हम तो बाहर घुमने निकल जाते हैं, सुबह हो या शाम हो बाहर घुमने निकल लेते हैं, तहले निकल लेते हैं, लेकिन इनके जो घर हैं, वो इस तरीके से बनाए गए हैं, उन्हीं लोगों के लिए बनाए गए हैं, जिनकों के लंबी शामे वितानी हैं, इंडोर्स, दरवाजों के अंदर, घर के अंदर, सम्टाइम्स कभी कभी डे आफ्टर डे एक दिन के बाद दूसरे दिन यानि कभी कभी ऐसा होता है कि वो दो दो तिन तिन दिन नहीं निकल पाते जब बर्फ बारी होती है तेज बर्फीले तूफान आते हैं दिसम्बर जनरली के महिने में अकसर वहां बहुत कड़ागे की सर्दी पड़ती है और लोग दो-दो दिन घर से बहार नहीं निकल पाते वेन दा माइन्ड वुड भी बिनम्ड वेन जब दा माइन्ड मस्तिष्क वुड भी बिनम्ड विनम्ड में सुन पड़ जाता है बाई इट्स ओन एम्टीनेंस अपने खोद के खालीपन से जब घर में बंद रहोगे पूरे टाइम तो क्या करोगे दिमाग खाली होगा और खाली दिमाग शयतान का खाल अभी तो खाली हम लोग नहीं होते क्योंकि टीवी होता है मोबाईल होता है पहुत साई चीज़ा होती है लेकिन ये थोड़ी बात पुरानी चल रही है कि उस बक्त दिमाग एकदम खाली होता है और वो सुन पड़ जाता है अनलेस इट कुड क्रॉल यदी वो ना रेंग सके क्रॉल मींस रेंगना होता है अनलेस यदी ना इट ये ये मतलब दिमाग हमारा दिमाग अगर वो ना रेंग सके ना चल सके फ्रॉम वन अबजेक्ट टू एनदर एक वस्तू से दूसरी वस्तू की ओड यानि उसे कुछ देखने को कुछ करने को ना मिले तो वो दिमाग सुन पड़ जाता है यानि उसको चलने को ना मिले किसके साथ में एक अनवरत लगातार अनवरत चेन तो आप जानते कड़ी एक कड़ी जो होती हैं लगातार अनवरत कड़ियों में आफ इंट्रेस्ट मींज अभिरुची की फरनीचर यानि या तो सामने ऐसा फरनीचर हो जिसको हम देख सकें चाइना ये चाइना देश नहीं चाइना की बनी हुई चीज हैं हर जगे पाई जाती हैं बोन चाइना की बनी हुई चीजज़ा या चाइना क्ले की चीणी मिटी की बनी हुई चीज़ चाइना की बनी हुई ग्लास इस प्लेट टश्तरियाँ पिक्शर्स तस्वीरे और्नामेंट्स की चीज़ है चाइना Cliff लिएक्ले की चीणि मिरणी है ना हो ब्लेक्ट उर्नामेंट की चीज़ है उतना इनरी होटेल आगध्लेम्नेट की चीणिव, और यह अच्छे अच्छे से बनाई जाती है, सजागे बनाई जाती है and other fixtures and or other दूसरे fixtures यानि वो चीजें, बस्तुएं fix होती हैं, रखी होती हैं तो fixtures बोलते हैं उनको और दूसरी बस्तुएं यानि ऐसी बस्तुएं अगर घर में ना हों जिनको के देख सके दिमाग, जिनका अब लोकन कर सके तो वो सुन हो जाता है, अगर ऐसी चीजें ना हों I was surprised मैं आशर चके था to find पाकर how, कैसे in the big private libraries बड़ी private means व्यक्तिकत libraries, पुस्तकालयों में of the houses, घरों के बड़े पुस्तकालयों में यानि घरों के व्यक्तिकत पुस्तकालयों में the books किताबें bound, बंधी हुई uniformly, एक आत्मक रूप से, एक तरीके से in leather leather, चमडे से and standing और खड़ी हुई, side by side एक दूसरे से सटी हुई were able वो समर्थ थी यानि वो किताबें समर्थ थी to fix the attention हमारे ध्यान को केंद्रित करने में to fix केंद्रित करने में the attention ध्यान को individually, व्यक्तिक अदरूर से even before इससे पहले भी कि one had read the titles व्यक्ति उनके शीर्षक को पढ़े यानि व्यक्ति उन किताबों को उठाए या उनके शीर्षक को पढ़े उससे पहले ही वो ध्यान को आकरशित कर लेती थी केंद्रित कर लेती थी these interiors ये आंतरिक भाग यानि घरों के ये आंतरिक भाग were stopped भरे हुए थे on the same principle उसी सिधान्त पर as skrillsness जैसे कि गिलहरियों के घोंसले भरे होते हैं are in winter सर्दियों में सर्दियों में गिलहरी का घोंसला भरा रहता है उसमें मतलब वो गर्मी में इखटा कर लेती है अपना भोजन सर्दियों में निकलने का मौका नहीं मिलता तो वो अपना घोंसले को पूरा भर लेती है खाने की सामगरियों से तो ऐसे ही अंग्रेजों के जो घर हैं उसी सिद्धांत पर भरे होते हैं Thus इस प्रकार it happens ये होता है That कि although यद्यपी most सरवाधिक lavishly lavishly फिजूल खर्ची का तरीका या भरमार भरकर decorated सजे हुए lavish वो ब्यक्ती होता है जो बहुत ज़़ा फिजूल खर्ची करता है तो lavishly decorated बहुत भारी तरीके से वो सजे हुए होते हैं कौन अंग्रेजों के घर They do not become वो नहीं बनते oppressive पीड़ा दायक or give an impression और नहीं वो देते हैं impression आभास of overloading overload जब किस चीज को ज़्यादा भर देते हैं तो वो overload हो जाती है ठूस ठास हो जाती है उसमें तो अंग्रेजों के घरों में बहुत सारा सामान भरा होता है लेकिन वो overloading का कि ऐसा आभास नहीं देते कि वो overload हो रहे हैं जरूस से ज्यादा भरे हुए हैं ठूस ठास का आभास नहीं देते क्योंकि भई वो बने ही इस तरीके से हैं और इस तरीके के लोगों के लिए बने हुए हैं कि वो लोग अपने घर से निकल नहीं पाते सर्दियों में इसलिए उनके घरों में सामान ज्यादा होता है वैसा ही अगर हम अपने घरों में भर लेंगे ज्यादा ठूस ठास कर लेंगे सामान की तो जो हमारे घर हैं वो oppressive लगेंगे वो पीड़ा दायक लगेंगे बहुत ज्यादा सामान दिखेगा कबाड़ा दिखेगा तो उनके घर ऐसे नहीं लगते such rooms ऐसे कमरे would be हो जाएंगे unendurable, endure means सहन करना endurable सहन करने लायक, unendurable असहनिया in the tropics यनि कटिबंदों में where जहां the light, रोश्णी and wind और हवा have रखते हैं unhampered, बे रोग टोग hamper means रोखना और unhampered, बे रोग टोग access पहुँच to the interiors, अंदर तक and give और देते हैं to the mind मस्तिश को an eradicable एक eradicable जिसको नहीं हटाया जा सकता जिसको नहीं समाप्त किया जा सकता outdoor और even nomadic caste outdoor यानि बाहरी और even यहां तक कि nomadic means घुमन्तू, caste means आकार या आकृती in weather मौसम में like ours जैसा कि हमारा होता है even the sculptures of charters charters यानि France की मौर्तियां भी हमारे जैसे मौसम में तो France की मौर्तियां भी would merge, शामिल हो जाएंगी, mix up हो जाएंगी in an indeterminate mass एक indeterminate का मतभ़ होता आइस्थिर, mass means धेर of ornament सजावटी चीज़ों का आइस्थिर, mass धेर में शामिल हो जाएंगी and saint theodore and saint or saint theodore or saint modest become यानि saint modest बन जाएंगे, mere means capable, decoration सजावट के सामान instead of बजाएं, instead of का मतभ़ होता है के बजाएं, being होने के the radiant radiant यानि आभावान आपने देखा होगा कि जो बहुत पहुचे हुए संत होते हैं, या फिर देवी देवता होते हैं, उनके शरीर से और उनके चेहरे से एक आभा निकलते हैं, एक तेज निकलता है तो उसको बोलते हैं radiant यानि तेजवान, आभावान individuals, व्यक्ति that they are जो के वो हैं यानि हमारे घरों में आके उनकी मूर्तियां केवल सजावट का सामान हो जाएंगी बजाए उस आभावान व्यक्तित्तों के जो के वो हैं that may have been the reason that यही may have been हो सकता है the reason कारण why के our sculptors, हमारे मूर्तिकार, when जब they wanted वो चाहते थे to compel, बाद्धे करना us, हमको to notice, ध्यान देने के लिए जब हमारे मूर्तिकार यह चाहते थे के हम ध्यान दे, their handiwork, उनके कारे पर, handywork, उनके हाथ के कारे पर, उनके हस्त, शिल्प पर क्या हम उनकी मूर्तियों पर strongly accented erotic focal points strongly means शक्तिशाली तरीके से accented, उभरे हुए erotic, कामुत्ता पैदा करने वाले focal points, केंद्र विंदू of interest, अभिरुची के यानि वो इस तरीके की मूर्तियां पैदा करते, बनाते थे, अपने हस्त, शिल्प से, अपने हाथों से, जो के erotic feelings, यानि कामुत्ता की भावनाएं पैदा करें, यहाँ आप चाहें, तो असहमत हो सकते हैं, निराजसी चौधी से, मैं personally असहमत हों इस बात से, कि हमारे मूर्तिकारों ने सिर्फ erotic मूर्तियां बनाई हैं, और उनकी जो मूर्तियां हैं, उनसे तेजवान लोगों की मूर्तियां नहीं बनाई हैं, उन्होंने radiant individuals जैसे कि, इन्होंने कहा, तो personally मैं निराजसी चौधी से सहमत हैं, बहुत अच्छे अच्छी मूर्तियां बनाई गई हैं, भगवान बुद्ध की मूर्तियां आप देखिए, एक से एक खुपसूरत मूर्तियां हैं, और हम उनके हस्त शिल्फ को उतना ही appreciate करते हैं चली आगे बढ़ते हैं कोई बात नहीं, ये निराजसी चौधी का अपना, उनकी राय है, अपनी opinion है तो जरूरी नहीं कि हम उनसे सहमत हो और एक चैप्टर जब आप पढ़ते हैं और जब उस पर questions attempt करते हैं तो वहाँ आपको पूरी आजादी है कि आप असहमत हो और लेखक से, जरूरी नहीं कि आप लेखक से सहमत हो आगे बढ़ते हैं there can be no doubt इसमें कोई शंका नहीं हो सकती that कि the English weather अंग्रेजी मौसम has fostered उसने पोशित किया है foster मतलब होता है पालना पोसना तो अंग्रेजी मौसम ने पोशित किया है परिपोशित किया है a pronounced degree pronounced degree मतलब आप कहिए कि निश्चित मात्रा निश्चित मात्रा पैदा की है या परिपोशित की है of sensitiveness समवेदन शीलता की to nuances nuances होती है असुविधाएं असुविधाओं के प्रती and made और बनाया है both दोनों को man and things मनुश्यों को तथा वस्तुओं को more mellow more अधिक mellow होती है नम्र विनम्र it lays a sort of patina on them it ये lays चड़हता है a sort of एक प्रकार का patina चमक on them उन पर यानि अंग्रेजों पर यहां का मौसम एक प्रकार की चमक एक प्रकार की आभा पैदा करता है patina क्या होता है एक हरे से रंकी परपटी सी होती है जो कांसे के पुराने वर्तनों पर जम जाती है और वो जो पुराने बरतन है कांसे के ऐसा लगता है कि जैसे उन पर कोई सजावट कर दी गई हो या फिर चमक होती है आवा होती है जो घिस जाने से लकडी पर पैदा की जाती है आपने देखा होगा जब लकडी के दरवाजे बगएरा बनाई जाते हैं घर में तो उनको घिसा जाता है और घिसने से उन पर चमक पैदा होती है और अगर आपके घर में कोई बड़े लोग हों घर में होंगैं ममी पापा बगएरा और जो गाओं में पढ़ें हों तो उन से पूचेगा किया वो पट्टी पर पढ़े थे ज़से घिसते थे पट्टी को घोटना बोलते थे तो इतनी चमकती थी वो लकड़ी की पट्टी जिसपे हम पढ़ते थे तो उसको भी आप पैटी न बोल सकते हैं तो एक शान एक धार एक चमक पैदा हो जाती है तो ये उनके उपर एक धार रख देती है उनके अंदर एक चमक पैदा करता है जो अंग्रेजी मौसम है इस मौसम ने पैदा किये हैं लास्ट वो बने रहते हैं वो बने रहते हैं उतनी ही देर तक, केवल उतनी ही देर तक बने रहते हैं, the range of variability in the weather, के range होती है सीमा, of variability means विविधता की, in the weather मौसम में, does not exceed, exceed मतलब होता है ज्यादा होना, जब तक विविधता की सीमा ज्यादा नहीं हो जाती, किस से? the range of tolerance, range of tolerance, tolerance होती है सहनशीलता, सहनशीलता की सीमा से, of these peoples, इन लोगों की, of the temperate lands, temperate lands, जो मैंने आपको बताया था, जो tropic of cancer और tropic of Capricorn, करक रेखा और मकर रेखा, दोनों के बीच का जो शेतर है, उसमें तो हम लोग आते हैं, और उस रेखा से उपर, और उस रेखा से नीचे, जो zone है, जो शेतर हैं, उनको temperate lands बोलते हैं, और ये जो zones हैं, ये ठंडे रहते हैं, नौर्थ उपर की साइड भी धुरूब की ओर ठंडा रहता है, और नीचे के south pole की तरफ भी ठंडा रहता है, तो उनको temperate lands बोलते हैं, तो ये जो temperate lands के लोग हैं, यानि शीतोष्न प्रदेशों के, शीतोष्न शित्रों के जो लोग हैं, उनकी सहन शिलता की सीमा से मौसम जब तक आगे नहीं बढ़ जाता, तभी तक उनके ये गुण बने रहते हैं, if they go, यदि वो जाते हैं, into hot countries, गरम देशों में, they are refinements, they are उनके, यानि ये ठंडे प्रदेशों के जो लोग हैं, उनके refinements, मतलब उनके संसकार, उनकी अच्छे गुण, we are out, वो गिस जाते हैं, समाप्त हो जाते हैं, खतम हो जाते हैं, we are out का मतलब गिस जाना होता है, तो उनके जो गुण हैं, जो उनके संसकार हैं, वो समाप्त हो जाते हैं, जब वो कहाँ जाते हैं, hot countries में, गरम देशों में, and they tend to exhibit, और tend to, मतलब जुख जाते हैं, tend to मतलब होता है, tend मतलब जुख जाना, वो किधर जुख जाते हैं, to exhibit, प्रदर्शित करने की ओर, और वो क्या प्रदर्शित करने लगते हैं, the hardcore, कठोर भाग, उनके अंदर एक जो कठोरता है, उसको दिखाने लगते हैं, of their personality, उनके व्यक्तित्व की, उनके व्यक्तित्व की जो कठोरता है, वो exhibit होने लगती है, वो प्रदर्शित होने लगती है, turning sour and narrow, और turning means वो बदल जाते हैं, sour होता है, खटा या फिर कड़वाहट, उनके अंदर कड़वाहट पैदा हो जाती है, and narrow, narrow क्या होता है, संकीलता, उनके अंदर संकीलता पैदा हो जाती है, यानि इसका narrow का opposite होगा, broad mindedness, यानि विशाल हिरदयता, तो जब तक वो ठंडे देशों में रहते हैं, अपने शेत्र में रहते हैं, तो वो विशाल हिरदय होते हैं, broad minded होते हैं, और जैसे ही वो गर्म द देखिए कि भई जो जिसका सुभाव अच्छा है, broad minded है, वो गर्म देशों में आके संकील हो जाएगा, चलिए वो कह रहे हैं तो मान लेते हैं, it was not for nothing, it was not for nothing, यू ही नहीं था, it was not for nothing, इसका मतलब है, यू ही नहीं था, that कि the ten commandments, दस अध्यादेश, were supposed, माने गए थे, to be non-existent, कि वो अस्तित्तों में नहीं है, east of स्वेज, स्वेज नहर के पूर्व की ओ, ये ten commandments, ये Bible के हैं अध्यादेश, और स्वेज के नाल, इसको आप जानते होंगे, भूमध्य सागर और लाल सागर को जोडती है, स्वेज केनाल, दो केनाल हैं, आपने general knowledge में पढ़ा होगा, competitive exams के अगर आप तयारी करना हैं, तो स्वेज केनाल और पनामा केनाल, ये बहुत, दोनों ही बहुत important हैं, जो पनामा केनाल है, Atlantic सागर और प्रशांत महा सागर को जो आफ्टर एक्सपिरेंसिंग अनुभव करने के बाद, the English weather, अंग्रेजी मौसम को, I had no difficulty, मुझे कोई कठनाई नहीं हुई, in understanding, समझने में, वाई, क्यूं, Englishman, अंग्रेज लोग, बिकेम, बन गए थे, so offensive, इतने अत्याचारी, इन इंडिया, भारत में, Losing, खोकर, देयर, अपनी, यूज्वल, स्वाभाविक, काइंडिनेस, दयालोता, एंड इक्वेबिलिटी और समानता, in human relations, मानव संबंधों में, Their sense, उनकी भावना, of proportion, अनुपात की, ब्रोक डाउन, तूट गई, the habit, आदत, of understatement, Understatement means, हलके में लेने की, disappeared, गायब हो गई, and, or, they became, वो बन गए, extremist, अतिवादी, With an incredible, incredible means, अविश्वस्निय, stridency, stridency क्या होता है, तीखापन, तो with an incredible stridency, एक अविश्वस्निय, तीखेपन के साथ, in their opinions, अपनी राय में, which became, जो बन गई, raw, and crude, Raw होता है, कच्चापन, और जब आदम वयस्क हो जाता है, तो वो, उसमें, एक rightness आ जाती है, एक पक्कापन हो आ जाता है, तो वो, उनके अंदर क्या आ गया, raw, कच्चापन, and crude, crude होता है, भद्दा, यानि आदमी जब थोड़ा पढ़ लिख जाता है, intelligent हो जाता है, तो वो sophisticated हो जाता है, और crude का opposite है, sophisticated, तो वो पढ़े लिखे होने के बावजूद यहाँ पर crude हो गई, यानि असभ्य बन गई, in many cases, बहुत से मामलों में, they degenerated, वो आप कह सकते हैं, degenerated मतलब पतित हो गए, into outright, outright बिल्कुल, cats, बदमाश, यानि एक या फिर बेदब बन गई वो, बिल्कुल, outright बिल्कुल, cats, बेदब आदमी बन गई and or the more sensitive, जितना ज्यादा समवेदशील and specialized or vicious, the English organism, यानि व्यक्ती, शरीद, जितना उनका शरीद या जितना उनका व्यक्तित्व, अंग्रेज था, the more word it became, उतना ही word होता है विक्रित, उतना ही विक्रित ये हो गया, यानि जितने ज्यादा वो अंग्रेज थे, जितने अच्छे उनमें अंग्रेजी संसकार थे, उतने ही ज्यादा विक्रित वो हो गए भारत में आकर, I have constructed, मैंने बनाया है, a scale, एक पैमाना, of the former offensiveness, formal means पूरवर्ती, offensiveness, अत्याचार करने की जो आदत थी, या पीड़ा पहुँचाने की जो आदत थी, of the English, अंग्रेजों की, in India, भारत में, by categories, श्रेणियों के आधार पर, ये मैंने एक पैमाना बनाया, लेखक ने, निरासी चौधी ने एक पैमाना बनाया है, in it, इसमें, I have placed, मैंने रखा है, the main sahib, जो महिलाएं थी, अंग्रेजों की, main sahib, उनको first, पहले स्थान पर, for unpleasantness to us, unpleasantness, अप्रियता to us, हमारे प्रती, with the Anglican clergyman, और जो अंग्रेज clergy थे, जो पादरी थे, as a close second, वो बिलकुल करीब ही दूसरे नमबर पर है, नमबर एक पर मैं साहिब है, और दूसरे नमबर पर है, clergy, this was natural, यह स्वाभाविक था, because, क्यूंके, the main sahib, जो main sahib थी, जो अंग्रेजों की महिलाएं थी, was far more delicate, वो बहुत ज्यादा नाजुक थी, delicate means नाजुक, then the sahib, sahib से, जो अंग्रेज लोग थे, अंग्रेज साहिब लोग थे, उनसे उनकी जो महिलाएं थी, वो ज्यादा नाजुक थी, and or the Anglican clergyman, जो अंग्रेज पादरी थे, was, वो थे, certainly निश्यही, the most सरवाधिक, specialized, vicious Englishman, अंग्रेज व्यक्ती, who came to India, जो भारत आई, the ill-natured, ill-natured, बुरे सुभाव की, पीविशनेस, चिर्चडापन, बुरे सुभाव का चिर्चडापन, of the women, महिलाओं का, and or the uncharitable, दयाहीन, charity दया होती है, uncharitable, दयाहीन, arrogance, घमंड, of the priest, पुजारियों का, वर थे, वर लगाया, क्योंकि दो चीज़ें आई न, ill-natured, पीविशनेस, और uncharitable, arrogance, ये दोनों, दुरगण थे, inconceivable, conceive का मतलब होता है, सोचना, conceivable, सोचने लायक, और inconceivable, जो, न सोचा जा सके, यानि, अविचार नहीं है, in anyone, किसी में भी, किसी भी व्यक्ती में, brought up, जिसका पालन पोशन किया गया हो, bring up मने पालन पोशन करना, और brought up, second form है, second और third दोनों है, brought up, जिसका पालन पोशन किया गया हो, in the English tradition, अंग्रेजी रीत रिवाज के अनुसार, but, लेकिन, what could the poor creatures do, what, क्या, could the poor creatures, बिचारे प्राणी, क्या कर सकते थे, बिचारे प्राणी क्या कर सकते थे, यानि, बिचारे अंग्रेज लोग क्या कर सकते थे, If the pride of power and race made them so, the climate and weather of a tropical country did not have a less powerful hand in the transformation. If यदि the pride, घमंड, of power, ताकत का and race और नसल का made them so, उसने उन्हें ऐसा बना दिया, the climate, जलवायू and weather, और मौसम of a tropical country, एक कटिबंधिय देश का, यानि, जो भारत था, एक कटिबंधिय देश है, तो इस कटिबंधिय देश का, did not have a less powerful hand, इसका मतलब हुआ, उसका भी कम हाथ नहीं था, कम ताकतवर हाथ नहीं था, यहां के मौसम का भी कम ताकतवर हाथ नहीं था, in the transformation, इस बदलाव में, इस परिवर्तन में, उनके सुभाब में, उनके आचरण में, उनके व्यवहार में, जो परिवर्तन आया उसमें अगर उनकी पावर का और उनकी नसल का हाथ था तो हमारे यहां के मौसम का भी कम हाथ नहीं था many of those Englishmen many बहुत से of those Englishmen उन अंग्रेज लोगों में से who came जो आये to serve सेवा करने के लिए in India भरत में as officers अफसरों के रूप में civil servants या नाग्रिक सेवकों के रूप में नाम तो servant होता है लेकिन अफसर है तो नाग्रिक सेवकों के रूप में या अफसरों के रूप में यहां अपनी सेवायँ देने आये नौकरी करने आये और clergymen या पित जो पादरी थे जो पोजाडी थे who have been successful जो के सफल रहे थे and even lovable और यहां तक के प्यार करने लायक थे वोर्ड हाउस और साकी हीरोज at home तो यह जो वोर्ड हाउस है यह भी एक लेखक है और यह साकी है इनका नाम है Hector Hugh Munro और उनका pen name साकी है तो वोर्ड हाउस और साकी इन दोनों लेखकों के जो हीरोज हैं जो नायक हैं उन्ही की तरह होते यह भी कहां at home अपने घर पर यानि अपने देश में तो जो लोग यहां पर आए यह अंग्रेज लोग जो यहां पर अफसर बन कर आए या Civil Servant बन कर आए या Clergy Man बन कर आए और यहां आकर उन्होंने इतना बुरा व्यवहार किया भारतियों के साथ अगर वो अपने देश में होते तो वो कैसे होते successful and even loveable वो सफल और प्रिय होते जैसे के वर्ड हाउस और साकी के नायक है उनके ड्रामाज में उनकी कहानियों में उनके जो नायक हैं उनके जो हीरोज हैं वैसे ही यह लोग भी होते बट लेकिन whatever they might have been capable of standing up to there लेकिन whatever जो कुछ भी they might have been capable वो समर्थ रहे हो of standing up stand up का मतलब होता है बरदाश करना वो कुछ भी बरदाश करने में सफल रहे हो देर वहाँ पर यानि अपने देश में है including dreadful aunts जिनमें के including शामिल थी dreadful aunts भयानक आंटियां भयानक चाचियां ताईयां जो भी है they could not be expected they could not be expected उनसे उमीद नहीं की जा सकती थी to stand up बरदाश करने की to 110 degree Fahrenheit 110 degree Fahrenheit की जो लब तापमान है यहां का without harm बिना किसी नुकसान के भारत का जो तापमान है भारत की जलबायू का उसको बरदाश करने की उनसे उमीद नहीं की जा सकती थी 7 years in India 7 साल भारत में made किपलिंग in candy scent made बना दिया किपलिंग रोडियार किपलिंग है लेखक है भारत के बारे में लिखता है तो किपलिंग को in candy scent in candy scent होता है बड़ा उत्साही भारत को लेकर बड़ा उत्साही था रोडियार किपलिंग तो 7 साल रहा वो भारत में तो उस 7 साल के प्रवास ने किपलिंग को बना दिया in candy scent बड़ा उत्साही 17 would have calcined him अगर वो 17 साल रुकता तो calcined का मतलब होता है जला कर राख कर देना सुखाना तो अगर वो ज् participants और ज्यादा रुक जाता 17 साल रुक जाता तो जो भारत का मौसम है वो उसको जला कर राख कर देता यानी उसका जो उत्साह है वो समाप्थ हो जाता रुकना, ठेहरना, तो भारत में जो वो रुका, भारत में जो उसका प्रवास था, made him, उसने उसको बना दिया, भारती प्रवास ने उसको बना दिया, incapable, असमर्थ, of loving, प्रेम करने में, any Indian, किसी भी भारतिय को with a mind, जिसमें की दिमाग हो, जिसमें की मस्तिश्क हो, ऐसे किसी भारतिय को प्रेम करने में उसने असमर्थ बना दिया and or led him उसको प्रेरित किया to reserve सुरक्षित रहने के लिए all his affection अपना सारा प्यार for किसके लिए for का मतलब के लिए what could be called what मतलब यहां क्या नहीं है what का मतलब जो जिसको के could be called कहा जा सकता था the human fauna human इंसानी fauna यानि एक flora और fauna होता है flora होती है वनस्पती और fauna होता है जीवन जानवर तो मानविय जीवन of the country इस देश का if a moral is to be drawn if यदि a moral कोई नैतिक पाट एक नैतिक पाट is to be drawn निकाला जाए यानि कोई नैतिक निशकर्ष निकाला जाए नैतिक पाट सीखा जाए from all this इस सब से यानि अभी जो जितना discussion हुआ है जितनी परिचर्चा हुई है यदि उस सब से कोई निशकर्ष निकाला जाए it is a simple one तो ये निशकर्ष बड़ा साधारण है और क्या है वो never demand कभी भी मांग मत करना more ज्यादा की from the spirit आत्मा से then उस से यानि अपेक्शा गृत दफ्लेश हैस दपावर फ्लेश यानि शरीर हैस दपावर शक्ती रखता है to give देने की यानि शरीर में जितनी देने की शक्ती है उस से ज्यादा मत मांगना आत्मा से and never never और कभी नहीं कभी भी नहीं in any circumstances कैसी भी परिस्थितियों में सीख कोशिश करना सीख माने वैसे तलाश करना होता है लेकिन यहाँ पर जो इसका आर्थ लगेगा वो होगा कोशिश करना तो never never in any circumstances कभी नहीं कभी भी नहीं किसी भी परिस्थिती में सीख कोशिश करना to put asunder put asunder का मतलब होगा अलग करना अलग करने की कभी कोशिश मत करना those उनको whom जिनको God और नेचर ईश्वर या प्रकृती ने has joined together has joined मिलाया है together साथ में ईश्वर ने और प्रकृती ने जिनको साथ में मिलाया है उनको कभी अलग करने की कोशिश नहीं करना for instance उदाहरण के लिए the Englishman and his weather अंग्रेज और उनका मौसम यानि अंग्रेजों को उनके मौसम से कभी अलग करने की कोशिश मत करना अरे तो भही हमने कहां किया खुद ही आए ना किसने कहा था कि यहां आओ भारत को लूट के ले जाओ खुद आए अपने मौसम से अलग हुए खुद भी परेशान हुए हमें भी परेशान किया चलो अंत भला तो सब भला वो भी गए और हम भी आजाद है यहां पर यह अध्याय समात्त होता है उमीद है आपको समझ में आया होगा अगला अध्याय अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद